सुरेंद्र मोहन पाठक, लाल निशान, विमल चालीस, फर्स्ट एडिशन 2011 पार्ट एक। इस novel की फरमाइश के लिए कमेंट किया है Ravi Indira Chaturvedi MP Morena, TB Gurung from Bahrain, Ravi Grover Sirsa Haryana, Pawan Tripathi, Akash Pandit Rudrapur से, रजनी साहू, सक्ती छत्तीसगढ़, शंकर चंदौली यूपी से, छंगू अमरनाथ अमर सूरत गुजरात, तुल राणा, विजय अरोरा फ्रॉम फरीदाबाद। डिस्क्लेमर, यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन, सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियो बुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल योर बुक रीडर को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं, और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को लाइक सब्सक्राइब करें। अगर कहीं हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे जुड़े रहिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको हमारे वीडियोस में कुछ सिंबल साइंस की साउंड सुनाई देते होंगे, जैसे कि प्लस, हश। इनको इग्नोर करें, ये हमारे बुकमार्क्स है, रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं। वीडियो लंबी होने के कारण कुछ रह जाते हैं जिन पर काम किया जा रहा है। जहां आपको एस्टरिस्क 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 साउंड आएगा, इसका मतलब वहां सीन चेंज हुआ है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। सामान्य ज्ञान, जब ये उपन्यास लिखी गई थी तब का एक लाख रुपए आज के बीस लाख रुपए होते हैं। रिकमेंडेशन, अगर आप इंदौर वासी हैं या इंदौर आए हैं तो देसी रसोई से अपना खाना ऑनलाइन ऑर्डर जरूर करें। तो आइए सुनते हैं। सुरेंद्र मोहन पाठक, लाल निशान, विमल चालीस, पार्ट एक, चैप्टर एक, छठा दिन, गुरुवार चौदह जनवरी, सुबह के साढ़े नौ बजे थे। विमल उस वक्त चैम्बूर में था जबकि मोबाइल की घंटी बजी।
दफेदार वाले मोबाइल की। उसने स्क्रीन पर निगाह डाली। सिंगापुर। हिचकिचाते हुए उसने कॉल रिसीव की। दफेदार? पूछा गया। बोलता है, बाप। रॉस आर्नाल्डो। गुड मॉर्निंग बोलता है, बाप। बिग बॉस बात करेगा, होल्ड। बरोबर, बाप। कुछ क्षण बाद रिकियो फिगुएरा की आवाज आई। दफेदार? बोलता है, बाप, गुड मॉर्निंग के साथ बोलता है। तुम दफेदार बोल रहे हो? बोलता है न, बाप। श्योर की दफेदार बोल रहे हो? सारी करके बोलता है, बाप, जब दफेदार को फोन लगाया तो दूसरा साइड से दफेदार ही तो बोलेगा। जरूरी नहीं। क्या बोला, बाप? जरूरी नहीं। ही ही मजाक कर रहेला है, बाप, सवेरे सवेरे। Don't laugh. सारी बोलता है, बाप। I am asking you one last time, Inayat दफेदार बोलता है। विमल से जवाब देते न बना। क्या माजरा था? साले फिरंगी को एकाएक उसके दफेदार होने पर शक हो गया था। हल्लो। आवाज आई लाइन पर है। उसे एक तरकीब सूझी। कमजोर तरकीब लेकिन फिलहाल काम कर सकती थी। I asked you a question, man. तुम इनायत दफेदार बोलता है? नक्को, बाप। विमल बोला। क्या? मैं इनायत दफेदार नहीं बोलता है। तो पूछे जाने पर क्यों बोला कि इनायत दफेदार बोलता है? नहीं बोला। डेफिनेटली बोला, मेरे को बोला, रॉस को बोला। आप, मैं बोला दफेदार बोलता है, इनायत दफेदार बोलता है, किधर बोला? इनायत दफेदार बोलता है, तो तुम या छोटा बॉस पूछा ही नहीं, छोटा बॉस बोला दफेदार बोलता है, मैं बोला। बोलता है, बिग बॉस बोला दफेदार बोलता है, मैं बोला बोलता है। Bloody hell. What's the difference? है न डिफरेंस, बाप। मैं दफेदार है पर इनायत दफेदार नहीं है। तो कौन है? सादत दफेदार। वाट?
इनायत दफेदार का भतीजा, इनायत दफेदार मेरा चाचू है। क्या है? अंकल। तुम दफेदार का नेफ्यू है। अगर नेफ्यू भतीजे को बोलते हैं तो है। लास्ट संडे से इतना बार कम्युनिकेशन हुआ, हर बार तुम बोलता था। हाँ। डैम यू बोला क्यों नहीं तुम दफेदार नहीं है? पण है न मैं दफेदार। कोई मेरे से पूछे दफेदार बोलता है तो मैं क्या बोलेगा? यही तो बोलेगा, हाँ बोलता है। अरे ये क्यों नहीं बोला तुम वो दफेदार नहीं है? मैं इनायत दफेदार के फोन पर मोबाइल लगाता है तो एक्सपेक्ट करता है कि जवाब इनायत दफेदार देगा, तुम लड़ी इनायत दफेदार नहीं है तो तुमको ऐसा बोलने का या नहीं बोलने का? पूछा जाए तो बरोबर बोलने का, न पूछा जाने पर भी बोलने का। You have no business to create confusion. क्या बोला बाप? इडियट, डजंट अंडरस्टैंड एनीथिंग। अभी बोलो दफेदार का, इनायत दफेदार का मोबाइल क्यों है तुम्हारे पास? चाचू ने दिया। क्यों? वो अंडरग्राउंड है ना? अंडरग्राउंड है तो मोबाइल पर कॉल रिसीव करने में क्या प्रॉब्लम है? चाचू बोलेगा ना। क्या? बाप, मेरे को जो हुक्म हुआ मैं फॉलो किया। छोटों का काम बड़ों का हुक्म मानना होता है, उनसे जुबान लड़ाना नहीं, जवाब भी करना नहीं। वेरी स्मार्ट। तो तुम्हारा अंकल तुमको बोला उसके मोबाइल पर कॉल आए तो रिसीव करने का? हाँ। तुम्हें ये कैसे मालूम कि सिंगापुर से कॉल आए तो क्या बोलने का, क्या बात करने का? चाचू बताया ना, सिखाया ना, सबक दिया ना। दैट मीन्स इनायत दफेदार तुम्हारे कांस्टेंट टच में है। हेन। तुमने बिग एच का आर्डर दिया, उसका मोड ऑफ डिलीवरी चेंज करने को बोला, डॉलर में अमाउंट जमा कराया, और भी बहुत कुछ किया, सब तुमने किया। रोकड़ा चाचू खुद जमा कराया, बाकी सब मैं किया। माल का कलेक्शन भी बरोबर, ऑनवर्ड सप्लाई भी। अभी सप्लाई किधर है बाप? व्हाट डू यू मीन? साला कंपटीटर खड़ा होएला है। चाचू मुकुल देसाई को आर्डर के लिए फोन लगाया, वो भीड़ू नक्की बोला। रेगुलर कस्टमर चाचू का पण नक्की बोला, बोला फीसदी कम रेट पर कालिया एंथोनी को आर्डर किया। हूँ।
आज चाचू बाकी डीलरों से भी कांटेक्ट करेगा, देसाई जैसा ही जवाब मिला तो। तो प्रॉब्लम होएगा। तुम्हारा अंकल। दैट्स यू. बोलता था नया कस्टमर ट्राई करने का। तभी कुछ बात बनेगा, या चाचू को भी रेट कट करना पड़ेगा। वो साला हलकट कालिया एंथोनी बीस फीसदी कम पर माल देता है तो चाचू को पच्चीस फीसदी कम पर सप्लाई करना पड़ेगा। कैसे करेगा? नुकसान उठा के करेगा, पर मजबूरी। हूँ। अंकल ने तुम्हें ये नहीं बताया था कि पिछला दो सप्लाई किधर हुआ था? नहीं, नहीं बताया था, पर जब वो मेरे को आगे ये बोलने को बोला था कि इस टेम सप्लाई दहिसर वाले खुफिया काटेज पर नहीं मांगता था तो मैं समझ गया था कि पहले सप्लाई उधरीच होता था। और green meadows resort, Manori. Delivery spot के मामले में तुम उसको भी तो यस बोला। बोला तो बरोबर, पर अंदाजे से बोला, तुम मेरे को शह दिया तब बोला, लगता है कोई गलत बयानी हुई। उस मामले में बोले तो कोई मिस्टेक हुआ, बाप। दैट्स नॉट इम्पॉर्टेंट नाउ. अभी सुनो तुमको क्या करने का है। सुनता है, बाप। तुमको अपने अंकल से, इनायत दफेदार से मेरा बात कराने का है, उसको बोलो इमीडिएट मेरे से बात करे। इमीडिएट कैसे होएगा, बाप? क्यों नहीं होगा? चाचू का मेरे से बात होने का वास्ते चाचू का मेरे को काल लगाना जरूरी। चाचू काल अभी लगा सकता है, टेम लगा के लगा सकता है और टेम लगा के लगा सकता है। काल तुम लगाओ। कैसे होएगा, बाप? अरे जब चा चा चू चू तुम्हारा अंकल काल लगाना है तो उसका नंबर तुम्हारे पास आता है कि नहीं आता? आता है बरोबर। तो काल बैक में क्या प्रॉब्लम है? चाचू का हुक्म नहीं है। क्या? चाचू का हुक्म है मेरे को उसको कॉल नहीं करने का। करोगे तो क्या होगा? वो जवाब नहीं देगा। कोई इमरजेंसी हो तो?
बाप, कालिया एंथोनी की वजह से उसकी जान पर रनी है, इसी वजह से वो अंडरग्राउंड है और मैं उसका धंधा देखता है, इससे बड़ा इमरजेंसी और क्या होएगा। ओ ओके, जब कांटेक्ट हो बोलना मेरे से बात करे। बोलेगा बाप। लाइन कट गई। What a mess. फिगुएरा असहाय भाव से गर्दन हिलाता अपने नंबर दो से संबोधित हुआ, कितना शोर था मैं कि जो फोन पर बात करता था वो दफेदार नहीं था, अभी कंफर्म हुआ वो दफेदार नहीं था, फिर भी दफेदार था। I don't understand boss, Ross Arnaldo उलझनपूर्ण स्वर में बोला। फिगुएरा ने समझाया। ओ, वो खामोश हुआ तो आर्नाल्डो बोला, अंदर दफेदार, सादत दफेदार, नेफ्यू। यस, जिस बेस पर पहले हमने सोचा था कि लाइन पर इनायत दफेदार नहीं होता था, उस ब्लडी नेफ्यू ने उसको भी फेल कर दिया। यानी कि दफेदार सलामत है, ऐसा ही जान पड़ता है। तो आप ठीक ही बोले कि बटला से हासिल हुई जानकारी की वजह से आपके दफेदार की बाबत यकीन में हिलडुल हुई थी। हाँ, और अब ये यकीन मजबूत हुआ है कि कालिया एंथोनी कोई इमेजिनरी फिगर नहीं, बराबर उसका वजूद है और वो बड़ी फोर्स के साथ सिर उठा रहा है। दफेदार पर भारी पड़ रही है। एग्जैक्टली, तभी तो उसके खौफ से दफेदार दुम दबाकर छुपा हुआ है। प्लस धंधे में जो स्ट्रेटेजी वो लड़ा रहा है उससे दफेदार डबल फिनिश होगा, वो ताकत से भी जाएगा और धंधे से भी जाएगा, जान से भी। अभी तक सलामत है तो जान से भी, पसरेगा तो जान से भी। रॉस, हम दफेदार का डाउनफॉल अफोर्ड नहीं कर सकते। बॉस, अगर कालिया एंथोनी ताकत बढ़ाता चला गया, नारकोटिक्स ट्रेड में पांव पसारता चला गया तो डाउनफॉल तो डेफिनेट है। ये हमारे लिए फिक्र की बात है। दफेदार का डाउनफॉल हमारी एस्टेब्लिश्ड रूटीन में बड़ा फव्वर है। कैसे दूर होगा? दो ही तरीके हैं, या तो हम कालिया एंथोनी से निपटाने में इनायत दफेदार की मदद करें और यूं फिर अपनी पास्ट ग्लोरी रिटेन करने में दफेदार की मदद करें, या उसके साथ जो होता है होने दे और कालिया एंथोनी की तरफ दोस्ती बढ़ाएं और उसे दफेदार की जगह लेने के लिए तैयार करें।
कौन सा रास्ता अख्तियार करेंगे? We will wait and see see what Ross how the cookie crumbles. Arnaldo हंसता हुआ बोला। एग्जैक्टली, अब माइकल हुआन को साउंड ऑफ करो कि वो इस कालिया एंथोनी का ट्रैक रखे और पॉसिबल हो तो उससे मीटिंग अरेंज करे। Right boss. Asterisk asterisk asterisk. सुबह शोरूम खुलते ही जिस शख्स ने देसाई के ग्लास केबिन में कदम रखा, देसाई के छक्के छूट गए। माइकल हुआन, वेलकम. वो उछलकर खड़ा हुआ, welcome sir, good morning. Juan शुष्क स्वर में बोला। Very good morning sir, please please take a seat. Thank you. उसे देखकर देसाई ने बिजली का बटन दबाकर केबिन की शीशे की तीन साइडों पर ब्लाइंड्स खींचे। बॉस फिर विनयशील स्वर में बोला, मेरे को तलब किया होता। What? You should have summoned me sir. Oh that. No no, मेरे को टाइम का शॉर्टेज, अभी एक बजे सिंगापुर का प्लेन पकड़ने का, इधर से डायरेक्ट शहर एयरपोर्ट पहुंचने का। ओ, मैं काफी सुनता नहीं है मैन, मैं बोला मेरे का टाइम का शॉर्टेज। ओ सारी, अभी बोले तो कैसे आना हुआ? कल नवा पार्टी को हेरोइन का आर्डर दिया, दफेदार को आर्डर को नो बोला। कैसे मालूम? बिग बॉस को इस बाबत बोला कि नहीं बोला? बोला तो जो बिग बॉस को मालूम वो मेरे को मालूम। ओ, कितना कितना आर्डर दिया? मामूली ट्रायल आर्डर, एक किलो। डिलीवर हुआ? सेम डे कल ही हुआ। रेट बत्तीस, दफेदार के रेट से ट्वेंटी परसेंट कम। माल एन फिट एन चौकस, as good as Singapore stuff. सब माल आगे सप्लाई हो गया। अभी कुछ बाकी है, आज शाम तक हो जाएगा, फिर आज ही आर्डर रिपीट करूंगा। मेरे को वो माल देखने का, चेक करने का, इसी वास्ते खुद इधर आया अर्जेंट करके। अभी अभी।
देसाई ने कहीं से हेरोइन की 200 ग्राम की पॉलिथीन की एक थैली बरामद की और उसे हुआन के सामने रखा। हुआन ने गौर से थैली का मुआयना किया। तत्काल उसका चेहरा गंभीर हुआ। फिर एकाएक वो थैली को मेज पर देसाई की तरफ धकेलकर उठ खड़ा हुआ। थैंक यू, वो बोला जाता है। बिना कोई औपचारिकता निभाए वो घूमा और केबिन से बाहर निकल गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। मोबाइल की घंटी बजी। विमल ने स्क्रीन पर निगाह डाली तो जीनत लिखा पाया। पिछले दो दिनों में वो कोई तीसरी काल थी। कौन थी ये जीनत? परसों से ही वो सोच रहा था जो दफेदार से बात करने को इतनी बेताब थी कि मिस्ड कॉल पर मिस्ड कॉल छोड़ रही थी। तीस ऐसी काल हो चुकी थी जिससे जाहिर होता था कि वो सिलसिला बंद नहीं होने वाला था। जब तक जवाब न मिलता जारी रहना था। उसे बंद करने का यही तरीका था कि वो कॉल रिसीव करता। उसने ऐसा ही किया। हल्लो, वो सावधान स्वर में बोला। क्या हल्लो? एक तनिक झल्लाया हुआ मधुर स्त्री स्वर सुनाई दिया, ये कोई तरीका है? और लो, अब मैं कौन हो गई? कल तक दिलोजान की जीनत थी, अब कौन हो गई? जीनत। अल्लाह का शुक्र है कि पहचाना तो सही। कैसे फोन किया? लो, पूछ रहे हैं कैसे फोन किया। अरे आपने भुला दिया तो क्या मैं भी? ऐसी कोई बात नहीं। कैसी कोई बात नहीं। नहीं भुला दिया तो आए क्यों नहीं? मैं बिजी, बहुत बिजी। चौबीस घंटे कोई बिजी नहीं होता, रात को आते सुकून मिलता। जीनत के आगोश में कुल जहान की जीनत है। मालूम? मालूम। अभी क्या पोजीशन है? आ जाते हो? नहीं। हाय अल्लाह, कोई लिहाज नहीं, कोई मुलाहजा नहीं, ईंट मार दी नहीं। अभी ऐसी पोजीशन है, मैं कुछ टाइम बहुत बिजी, नहीं आ सकता। एक बार तो आना पड़ेगा। पन।
आपके बारे में ऐसी ऐसी अफवाहें सुनने को मिल रही है कि अल्लाह कसम दिल हिलता है। जब तक अपनी आँखों से आपको अपने रूबरू नहीं देख लूँगी मेरे मन को चैन नहीं आएगा। आपको तड़पाने में मजा आता है तो किसी और तरीके से तड़पा लेना, जान ले लेना, छुरी रख देना कलेजे पर, अल्लाह कसम उफ नहीं करूँगी, लेकिन आज तो जीनत की दुहाई कबूल करनी पड़ेगी, आज तो आना पड़ेगा। पन शाम को सात बजे मैं इंतजार करूँगी, अभी कट करती हूँ। अरे सुन तो। लाइन कट गई। विमल ने काल बैंक का ख्याल किया लेकिन फिर ख्याल छोड़ दिया। जैसे वो उसकी कॉल रिसीव नहीं करता था, वैसे वो भी उसकी कॉल रिसीव करने से इनकार कर सकती थी, ताकि शाम की आमद का दबाव बना रहता। वो कहाँ पाई जाती थी उसे नहीं मालूम था, इसलिए वो चाहता भी तो वहाँ जीनत नाम की उस औरत के पास नहीं पहुँच सकता था। वार्तालाप से साफ जाहिर होता था कि वो कोई छिनाल औरत थी जो कि दफेदार की हालिया माशूक थी, पसंदीदा खिलौना थी। उसने फिर कभी उसकी कॉल न रिसीव करने की बात गांठ बांध ली। इत्तफाकन उसकी निगाह खिड़की से बाहर की ओर उठी। मंगलवार वाला फरियादी तुका के बंद दरवाजे के आगे चहलकदमी कर रहा था। उसने घड़ी पर निगाह डाली। सवा दस। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। ग्यारह बजे के करीब राजेश लोखंडे ने ऑफिस में कदम रखा। प्रकाश दादा डोलस उसे बाहर के हाल में ही मिल गया। राजेश ने उसका अभिवादन किया। दादा डोलस ने गर्दन हिलाकर अभिवादन स्वीकार किया और फिर बोला, मेरे साथ आओ। दोनों दादा डोलस के निजी कक्ष में पहुंचे। तेरा भाई किधर है? दादा डोलस बोला। मालूम नहीं, रात घर नहीं लौटा, मेरे को बहुत फिक्र है। ऐसा पहली बार हुआ? नहीं, पहली बार तो नहीं हुआ। अभी क्या बोलेगा? मैं उसका बड़ा भाई, उसका फिक्र करना मेरा काम है। ठीक। आज का अखबार देखा? घर में देखा ना। कौन सा? एक्सप्रेस। मिड डे नहीं देखा, जो डे टाइम में आउट होता है। नहीं। क्या है उसमें?
बोलता है, अभी कुछ और बोलने का, तेरे को गौर करके सुनने का, क्या सुनता है बाप? इधर आ। राजेश झिझकता हुआ उसकी एग्जीक्यूटिव टेबल के पीछे पहुंचा। ये टेबल दादा डोलस बोला, तू कोई पहली बार नहीं देख रहेला है, फिर भी मैं एक्सप्लेन करता है। इसमें ये बाजू और वो बाजू टॉप से बॉटम तक दराज है। लेफ्ट में एक बड़ा फाइलों के लिए और एक छोटा नॉर्मल करके, राइट में सेम साइज के तीन। सेंटर में टांगों के लिए जगह के ऊपर ये एक दो इंच गहरा और आजू बाजू के दराजों से तकरीबन डबल चौड़ा ट्रे जैसा दराज है, जिसमें मिडल में ये लॉक है, जिकी इसी दराज को बंद नहीं करता बल्कि आजू बाजू के तमाम दराजों को भी बंद करता है। इस सिस्टम को सेंट्रल लॉकिंग बोलते हैं। ये मिडल का दराज लॉक्ड हो तो बाकी सारे दराज अपने आप लॉक हो जाते हैं, बरोबर? राजेश ने असमंजसपूर्ण भाव से सहमति में सिर हिलाया। जैसा मेरा कारोबार है उसमें एहतियात का और हमेशा खबरदार रहने का बड़ा मेजर रोल है। इस वास्ते मैं दराज को लॉक करने के बाद इसमें एक खुफिया सील भी लगाता है। वो सील आसानी से दिखाई नहीं दे सकती क्योंकि दराज खोलने के लिए कोई दराज तक नीचे नहीं झुकता। किसी तरीके से वो सील दिखाई दे भी जाए तो उसकी अहमियत किसी को समझ में नहीं आ सकती। देखने वाले के लिए वो तवज्जो के काबिल आइटम साबित नहीं हो सकती। ऐसा क्या है बाप? राजेश उत्सुक भाव से बोला। बाल। क्या? सिर का एक बाल। मैं जब भी इधर से जाता है पीछे ट्रेनुमा सेंट्रल दराज पर सिर का एक बाल यूं चिपका के जाता है कि मेरी गैरहाजिरी में कोई उस दराज को जिसके खुल जाने से सारे दराज खुल जाते हैं, खोलने की कोशिश करे तो वो बाल अपनी जगह से उखड़ जाए। वो बाल में एक ऐसे रबड़ सॉल्यूशन से चिपका कर जाता है कि खुश्क हो जाने के बाद वो दिखाई नहीं देता और उस पर से बाल उखड़ जाए तो उसे दोबारा वापस नहीं लगाया जा सकता। बोले तो किसी को वो बाल मेरी वो सील अपनी जगह से उखड़ने के बाद दिखाई दे भी जाए तो वो उसे वापस अपनी जगह पर नहीं लगा सकता। किसी और चिपकने वाली चीज से जैसे कि गोंद से, फेविकोल से, ट्रांसपेरेंट टेप से लगा भी लेगा तो वो चीज बाल में दोनों सिरों पर लगी साफ दिखाई देगी। कहने का मतलब ये है कि मेरी गैरहाजिरी में किसी ने दराज खोला हो, ये मेरे से छुपा नहीं रह सकता। बाईस साल से ये एहतियात मैं बरत रहा हूँ, लेकिन आज तक वो बाल कभी मेरे को अपनी जगह से हिला नहीं मिला, सिवाय दादा डोलस एक क्षण ठिठका। उसने अपलक राजेश की तरफ देखा कर शाम के।
कल बाल उखड़ा हुआ था। गायब था, उखड़कर उड़ गया। ओ, क्या मतलब हुआ इसका? ये मेरे को बोलना पड़ेगा? कल राजेश का दिल लर्जा किसी ने आपकी गैरहाजिरी में आपका दराज खोलने की कोशिश की? कोशिश न की, पूरी कामयाबी से खोला। लॉक खुले बिना सेंट्रल दराज अपनी जगह से हिल के नहीं देता। बाल वाली मेरी वो सील तभी टूट सकती थी जबकि दराज को बाहर खींचा गया हो। दराज बाहर तभी खींचा जा सकता है जबकि ताला खोल लिया गया हो। ताला खोल के सेंट्रल दराज खींचने का मतलब है सारे दराज ओपन। राजेश को पूछना चाहिए था किसने ऐसा किया, लेकिन वो सवाल जुबान पर लाने की उसकी हिम्मत न हुई। किसी ने ऐसा क्यों किया? उसने पूछा। रोकड़ा चुराने को तो न किया क्योंकि रोकड़ा सलामत था। तो तो का जवाब मेरे को दो तरीकों से मिला। मैं समझा नहीं। समझाता है न। सुबह ऑफिस खुलते ही मेरे एक क्लाइंट का, चैम्बूर वाले क्लाइंट का जिससे तू वाकिफ है, इधर फोन आया। वो शख्स जो एज ए स्पेशल केस अपने रोकड़े की डिलीवरी कई किस्तों में मांगता था और जिसने इस सिलसिले में राजनगर के अपने स्पॉन्सर से स्पेशल करके फोन करवाया था, बोला कि उसका रोकड़ा फुल अमाउंट अभी का अभी उसे एकमुश्त लौटाया जाए। क्यों लौटाया जाए? क्योंकि उसका दादा डोलस से विश्वास उठ गया था। क्या बात करते हैं? यही बोला वो, मेरी 22 साल से जमी साख की 10 सेकंड में मिट्टी झाड़ दी। दादा डोलस नाम के इस बदबख्त की सफेद दाढ़ी नोच ली, उसकी 22 साल की स्थापित जात औकात पर खुला मूत दिया। कमाल है। वजह न बोली। कुछ बोली, बाकी मेरे को आज का मिड डे पढ़ के समझ में आया। क्या समझ में आया? जो वो भीड़ू बोला वो ये था कि कल रात तेरे भाई ने मलाड में उसको शूट कोशिश की। नहीं। जो अखबार पढ़ के समझ में आया वो ये था कि तेरा भाई उसको शूट न कर सका, खुद ही मारा गया। क्या? मिड डे में साफ यही छपा है, लाश का फोटो भी छपा है। देवा देवा, उस भीड़ू ने मेरे भाई को मार डाला, उल्टे उसको शूट कर दिया। उसने न किया क्योंकि गोली तेरे भाई की पीठ में लगी बताई जाती है। मंगेश उस भीड़।
को शूट करना चाहता था तो उसका रुख उस भीड़ की तरफ होना माँगता था। सामने खड़ेले भीड़ू की पीठ में गोली नहीं मारी जा सकती। किसी और ने पीछे से मेरे भाई को शूट किया। हाँ। उ होगा तो वो कोई और भी उस भीड़ का ही जोड़ीदार, वरना एन टेम पर क्यों शूट किया? उस भीड़ू को सेव करने का वास्ते शूट किया। राजेश, ये बात मेरे वास्ते अहम नहीं है। मेरे वास्ते ये बात अहम है कि तेरे भाई ने मेरे एक क्लाइंट को, ऐसे क्लाइंट को जिसका पंद्रह करोड़ रुपया अभी इधर है, खल्लास करने की कोशिश की। उससे पहले उसने मेरी मेज के दराज खोले। उसने खोले? हाँ। आपको क्या मालूम? क्योंकि मेरे को मालूम दो में दो जोड़ने से जवाब चार निकलता है। मंगेश ने जो किया, प्लान करके किया, उसका मकसद उस भीड़ू का पंद्रह करोड़ रुपया हड़पने का था। इस वजह से वो उस भीड़ू को खल्लास करना माँगता था। उससे पहले उसने यहाँ इधर मेरा दराज खोला, काहे? ताकि वो इधर से क्लाइंट का कोड निकाल पाता। मेरा भाई मर गया। वो इसी काबिल था। बेईमान, दगाबाज, अमानत में खयानत करने वाले आदमी का यही हश्र होता है। राजेश, तुम दोनों ने मिलकर ये साजिश रची। मैंने भी। और मेरी बाईस साल की नेकनामी को दागदार किया। हवाला का करोड़ों का, अरबों का कारोबार भरोसे पर चलता है। जिसके मुलाजिमों ने उसके क्लाइंट को लूटने की कोशिश की हो, उस पर कौन भरोसा करेगा? लेकिन मैं ये होइच नहीं सकता कि तेरे को अपने भाई की करतूत की खबर न हो। इतने सालों से तुम दोनों मेरे पास हो, मैं क्या तुम्हें जानता नहीं है? बरोबर जानता है। मैं तुम दोनों की, बल्कि अपने हर मुलाजिम की नस नस से वाकिफ है। तुम्हें अपने भाई के मंसूबों से इत्तफाक भले ही न हो, लेकिन उसके मंसूबों की जानकारी भी न हो, भनक भी न हो, ये नहीं हो सकता। मेरे को तेरे से हामी भरवाने का नहीं है। तू हाँ बोल या न बोल, मेरे को मालूम तू अपने भाई की करतूत शामिल। बाप, बाकी बात मैं फिर सुनता है न। अभी मेरे को थाने पहुँचने का। बाकी बात का कुछ बाकी नहीं, बात बस खत्म है। बाप, मेरे को जाने का, बरोबर जाने का, पर हमेशा के वास्ते जाने का। क्या? सुन के जा।
अब इधर लौट के नहीं आने का, एक बेगैरत जमीर से गिरे काम में भाई का साथ देने का सजा पाने के लिए भी नहीं, सजा तू जिधर होगा उधरीच तेरे को मिल जाएगा। राजेश मुँह बाए अपने एम्प्लायर को देखने लगा। अभी निकल ले। दिल पर दहशत के भारी बोल के साथ भारी कदमों से राजेश वहां से रुखसत हुआ। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। आखिरकार इब्राहिम बटला के फोन से जीनत को जवाब मिला। क्या बात है? वो भुनभुनाए फोन नहीं सुनते हो। सुबह से पांचवी काल है। कहीं गया था? बटला का उतावला स्वर सुनाई दिया, फोन पीछे रह गया था। बोल, क्या बात है? अपने मतलब की बात सुनना है तब ये हाल है। मेरे मतलब की बात होती तो पता नहीं क्या करते। मेरे मतलब की बात। तत्काल बटला के स्वर से उतावलापन गायब हुआ। तेरी बात हुई उससे? आखिर हुई। दफेदार से? अरे हाँ भाई, जब से तुमने बोला था तब से मुतवातर यही काम किया तो आज आखिर जवाब मिला। क्या बोला? कुछ बताया कहाँ गायब था? क्यों गायब था? बोला, बहुत बिजी था। इतना कि मोबाइल पर आई कॉल का जवाब नहीं दे सकता था। हाँ। था वो दफेदार ही? और कौन होता? तूने उसकी आवाज साफ पहचानी थी। ये क्या सवाल हुआ? जब मैंने उसके मोबाइल पर फोन लगाया, जब उसने मेरे को पहचाना, नाम लेके बोला, तो मैं उसकी आवाज में मीन मेख निकालती। बोले तो तूने इस बात की तरफ तवज्जो ही न दी। अगर वो दफेदार न होता तो शाम को मेरे से आकर मिलने को उल्टा। अच्छा, वो बोला ऐसा? मैं बोली ना। शाम सात बजे आके मिलने को बोली, उसने मेरी बात तक नहीं टाली। उसने हामी भरी सात बजे तेरे पास आने की? देख लेना सात बजे आकर। मैं तो खैर नहीं आ सकता। क्यों? वजह खुद सोच, लेकिन वो आ जाए तो चुपके से मेरे को फोन करना, भले ही मिस्ड कॉल लगाना, मैं समझ जाऊंगा। फिर क्या करोगे? सोचूंगा। ठीक है, मैं करूंगी। जीती रह। Asterisk asterisk asterisk. Vimal, Victor और साटम गोरई और आगे गोरई बीच रोड पहुंचे।
रोजवुड एस्टेट एक विशाल बंगला निकला जो कि एक बहुत बड़े हरे भरे प्लाट के बीच स्थापित था। प्लाट के गिर्द सुरमई पत्थर की बनी चारदीवारी थी जो कम से कम सात फुट ऊंची थी। उसके ऊपर कंटीले तारों की बाड़ थी और वो भी ढाई तीन फुट से कम ऊंची नहीं थी। चारदीवारी में एक विशाल फाटक था जो कि मजबूती से बंद था। फाटक से बाहर एक वॉचमैन का केबिन था जिसमें एक गहरी नीली वर्दीधारी सशस्त्र गार्ड मौजूद था। शायद पीछे भी हो, विक्टर बोला। भीतर भी हो, साटम बोला। विमल ने सहमति में सिर हिलाया। गेट के बाजू में दीवार पर एक बोर्ड लगा हुआ था जिस पर लिखा था, रोजवुड एस्टेट प्राइवेट प्रॉपर्टी। अनाधिकार प्रवेश करने वाले को पुलिस के हवाले किया जाएगा। दीवार के साथ कोई फुट फुट ऊंची घास उगी हुई थी और कहीं कहीं झाड़ झंखाड़ उगे हुए। दीवार के ऊपर विमल बोला, दोनों बाजू दो सर्वेलेंस कैमरे भी दिखाई दे रहे हैं। भीतर बैठे विक्टर बोला, बाहर वॉच रखी जा सकती होगी। हाँ, हम भी दिखाई दे रहे होंगे, साटम सशंक भाव से बोला। हमारी कार कैमरों के एंगल से दूर है। ठीक। पिछवाड़े में और आजू बाजू भी उन्हें फ्रंट जैसा ही नज़ारा मिला, सिवाय इस फर्क के कि फाटक सिर्फ फ्रंट में था और पिछवाड़े की ओपन स्पेस दो फुटबॉल ग्राउंड से भी बड़ी जान पड़ती थी। चारों तरफ सर्वेलेंस कैमरे हैं। विमल बड़बड़ाया, इलेक्ट्रॉनिक सेंसर भी हो तो कोई बड़ी बात नहीं। इलेक्ट्रॉनिक सेंसर बोले तो? विक्टर बोला। कहीं दीवार के पास की कोई हलचल होने पर भीतर अलार्म बेल बजती होगी। ओ, ऐसे तो कुत्ते भी हो सकते हैं, साटम बोला, सूंघ लेने वाले। कंपाउंड में तो दिखाई नहीं दिए थे, भीतर कहीं बंद होंगे। विक्टर बोला, रात को खोले जाते होंगे। हो सकता है। आप, ऐसी क्या खूबी होगी इस माइकल हुआन करके भीड़ू में? माल में होगी ना। भीतर कहीं स्टॉक किया जाता होगा। क्या बड़ी बात है, सारे इंतजाम माल की हिफाजत के लिए हैं।
माल की भी और हुआन का भी, लेकिन माल की ज्यादा। बाप, तेरे यहाँ आने का मकसद क्या था? मकसद भीतर दाखिल होने की कोई सूरत निकालना ही था। निकली? नहीं। तो? तो क्या? कोई जुगत करेंगे। क्या? सोचेंगे, अभी चलो। अभी अभी, पहले बोल, क्या क्या हुआ? किस सिलसिले में? अरे, वही मिडनाइट वाले सिलसिले में, मलाड वाले सिलसिले में। मेरी जानकारी में कुछ नहीं हुआ, सिवाय इसके कि सुबह आइटम सड़क पर नहीं था, रात को किसी ने आकर आश्रम का दरवाजा न खटखटाया, जो कि अच्छा हुआ by the grace of God. सुबह मैंने प्रकाश दादा डोलस को भी खड़का दिया, शाम तक सब माल चैम्बूर में डिलीवर हो जाएगा। फौरन काहे नहीं? उसको कुरियर प्रॉब्लम। बड़ी रकम का भरोसा करने लायक कुरियर फौरन उसके पास नहीं था। ओ अब हिल। अभी बाप, पहले मेरे से भी एक न्यूज़ सुनने का जो मैं इमीडिएट करके बोलना भूल गया। विक्टर, तेरी शक्ल बताती है कि बुरी खबर है। बुरी तो है बाप, पर अनएक्सपेक्टेड नहीं है, इसी वास्ते मगज से निकल गई, अब याद आई। क्या है न्यूज़? आज सुबह होटल के मलबे से सिक्योरिटी चीफ बाल पांडे की और मेंटेनेंस इंजीनियर धर्म बेलावाला की लाशें बरामद हुई है। ओ, शिनाख्त हो गई? हाँ, एन पक्की करके। लेकिन इरफान, शोहाब का, बाकी लोगों का अभी कोई पता नहीं। नक्को, पर मैं डेली मालूम कर रहेला है ना। पता लगते ही मेरे को खबर लगेगी, तेरे को खबर लगेगी। हूँ। चल। मातमी मूड के साथ वो वहां से रुखसत हुए। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। सूरज डूबने के बाद विमल अकेला लोअर परेल और आगे नेपाली बस्ती पहुंचा। इत्मीनान से टहलते हुए उसने उसके भीड़ भरे बाजारों और वैसी ही कई गलियों का चक्कर लगाया और यूं स्वयं को इलाके से वाकिफ कराया जैसे वो कोई टूरिस्ट हो और उस इलाके की रौनक और विविधता से मुग्ध हो। उस तमाम अरसे के दौरान इस बात से वो पूरी तरह से सजग।
और सावधान था कि कोई उसके पीछे न लगा हो। इस प्रयास में कई बार वो सीधा चलता एकाएक वापस लौटा, एक फुटपाथ पर चलता एकाएक सड़क पार करके दूसरे फुटपाथ पर चलने लगा, कहीं मोड़ काटा तो एकाएक ठिठक कर खड़ा हो गया। उस तमाम ड्रिल का नतीजा ये सामने आया कि कोई उसके पीछे नहीं था, वो किसी की खास निगाहों में नहीं था। अपने उस भ्रमण का समापन उसने वापस एवरेस्ट थिएटर पर आकर किया। थिएटर की लॉबी में तीन चार जगह स्टैंड पर लगे बोर्ड पड़े थे, जिन पर दर्ज तहरीर और तस्वीर के अनुसार वहां 15 जनवरी शुक्रवार शाम को सुमन कोइराला नाम के नेपाली पॉप स्टार का लाइव शो शेड्यूल्ड था। सुमन कोइराला अपने मुल्क में जरूर कोई बड़ी हस्ती था जो ये बात स्थापित करती थी कि लॉबी में खूब भीड़ थी और बुकिंग ऑफिस पर टिकट खरीदने के लिए लंबी लाइन थी। वहां जमा उन लोगों में तीन चौथाई से ज्यादा नेपाली थे, लेकिन उनमें भैरव ब्रिगेड का बैज पहने विमल को कोई न दिखाई दिया। फिर भी कोई पहने था तो जाहिर था कि छुपाकर पहने था। वो लॉबी से बाहर निकलने लगा तो उसे फिर एहसास हुआ कि पीछे कहीं काला साया था। उसने तत्काल घूमकर पीछे देखा तो उसे कुछ भी न दिखाई दिया। इस बार इतना उसने जरूर महसूस किया कि साया असाधारण रूप से लंबा था और भीड़ की ओट लेता परले सिरे से बाहर वो लपका था। जरूर उसने फिर परछाइयों का खेल देखा था। उसने असहाय भाव से कंधे उचकाए और बाहर निकला। वो सड़क पर उस दिशा में बढ़ा जिधर की उसके ख्याल से साया गया था। अगर कोई साया था, अगर गया था, तो तीन बार नहीं, चार बार या उसने साये को देखा था या उसे साये का एहसास हुआ था, क्या मतलब था इसका? क्या कोई निरंतर उसके पीछे था? कोई एक ही साया या एक से ज्यादा साये? कल एक साये ने उसकी जान बचाई थी, अगर एक ही साया उसके पीछे था तो फिर उसे उससे क्या खतरा था? फिर तो वो उसका रक्षक था। लेकिन पहले ये तो स्थापित होता कि हकीकत ज्यादा थी या गुमान ज्यादा था। पिछली रात वो विप्लव तुलाधर से मिला था। अगर वो मुलाकात एक रूटीन के तौर पर हुई थी तो तब तो कोई बात ही नहीं थी। तो तुलाधर की निगाह में न मुलाकात की कोई अहमियत थी, न मुलाकाती की। लेकिन अगर तुलाधर की शख्सियत में कोई राज था, उसने विमल को एक आम मुलाकाती नहीं समझा था तो कोई बड़ी बात नहीं कि उसकी पड़ताल के लिए उसने विमल के पीछे अपने कोई आदमी लगाए हों।
इस लिहाज से उस जगह वो दुश्मनों के बीच था और उसका वहाँ अकेले आना नादानी थी। तुलाधर वहाँ का, वहाँ के लोगों का बादशाह था, उस तक खबर कब की पहुँच गई हो सकती थी कि उसका कल वाला मुलाकाती फिर उस बस्ती में विचर रहा था। ये खबर पा जाने के बाद अपने कोई आदमी, खतरनाक इरादों वाले आदमी, उसके पीछे लगाना उसके लिए क्या बड़ी बात थी। वस्तुत विमल यही चाहता था, तुलाधर ऐसा कोई कदम उठाता तभी तो वो एक्सपोज होता, तभी तो स्थापित होता कि जैसा भला नेक शरीफ एतबारी नेपाली वो खुद को जाहिर करता था, वैसा असल में नहीं था। तो क्या कल मलाड में उसकी जान बचाने वाला शख्स भी जिसकी कि उसने परछाई देखी थी तुलाधर का ही आदमी था? ऐसा था तो उसने उसकी जान क्यों बचाई? क्योंकि उसे मंजूर नहीं था कि जो जान लेने का हुक्म उसे हुआ था, वो कोई और लेता। विमल को अपनी वो सोच काबिल एतबार न लगी। अब बेहतर यही था कि बजाय उसके कि कोई रहस्यमय साया उसके पीछे पड़ा रहता, वो साये के पीछे पड़ता और उसकी शनाख्त की जुगत करता। लेकिन वो इलाका तो ऐसा था कि वहाँ एक साया क्या, बेशुमार साये नाचते महसूस होते थे। जो कोई भी उसे अपनी तरफ देखता दिखाई देता था उसे लगता था वही साया था जिसने अब अपना नकाब उतार दिया था। एकाएक वो ठिठका, उसकी निगाह एक शीशे के दरवाजे पर पड़ी जिस पर लिखा था, Henry's bar and restaurant. Enter. Henry Henry का बार। उसने सड़क पार की और शीशे के दरवाजे पर पहुंचा। उसने दरवाजे को अपनी तरफ खींचकर खोला तो पाया कि वो एक पेंट की हुई गुप्त प्रकाश से जगमगाती सीढ़ियों के दहाने पर था। सीढ़ियां चढ़कर वो ऊपर पहुंचा तो उसने अपने आप को एक हाल में पाया जो कि कथित हेनरी का बार और रेस्टोरेंट था, लेकिन जिसमें सीढ़ियों जितनी भी रोशनी नहीं थी। शायद वहां के ग्राहकों को ऐसी जगह पर नीम अंधेरा रोमांटिक लगता था। वो एक टेबल पर बैठ गया। दिखावे के लिए उसने अपना पाइप निकालकर दांतों में दबाया, लेकिन उसे सुलगाने की कोशिश न की। एक वेटर उसके करीब पहुंचा। विमल ने सिर उठाकर उसकी सूरत पर निगाह डाली तो पाया कि वो बस ताज़ा ताज़ा ही जवान हुआ नेपाली छोकरा था। ब्लैक लेबल, विमल बोला। No foreign stuff sir, waiter अदब से बोला। Only I M F L. Royal Challenge? Yes sir.
Large with soda. Bill साथ लेके आना। Yes sir. वेटर चला गया। विमल की निगाह उसका अनुसरण करती रही। हाल के दाएँ बाजू एक दरवाजा था जिसके पीछे वो गायब हुआ और फिर वहीं से वापस लौटा। विमल के आर्डर के साथ। विमल ने बिल चुकता करके उसे रुखसत कर दिया। वेटर किसी दूसरी टेबल पर जाकर आर्डर लेने लगा। अपना ड्रिंक अनछुआ छोड़कर विमल उठा, पाइप उसने वापस कोट की जेब में रखा और मेजों की बीच से गुजरता दाएँ दरवाजे की तरफ बढ़ा। किसी ने उसकी तरफ तवज्जो न दी। उसने दरवाजा खोलकर आगे कदम रखा तो स्वयं को एक पिछले हाल जैसा हाल में पाया। कोई फर्क था तो ये था कि उस हाल में बाएँ बाजू एक बार था और उस हाल तक पहुँचने के लिए उधर से ही कहीं से रास्ता था, यानी कि Henry's bar two in one bar था, एक की जगह दो बार थे। वो उलझन में पड़ गया। उसकी उलझन कदरन तब दूर हुई जब उसे पीछे की दीवार पर एक टॉयलेट्स लिखा नियोन साइन चमकता दिखाई दिया। वो उस तरफ बढ़ा। उसने उस दरवाजे से पार कदम रखा तो स्वयं को एक गलियारे में पाया जिसके आजू बाजू लेडीज एंड जेंट्स टॉयलेट्स थे और सामने सिरे पर ऊपर को जाती सीढ़ियां थी। हिचकिचाता हुआ वो आगे बढ़ा और वो सीढ़ियां चढ़ गया। आगे फिर एक गलियारा था जिसमें एक ग्लास डोर पर ऑफिस लिखा था। दरवाजे पर जाकर उसने शीशे से भीतर झांका तो भीतर एक विशाल ऑफिस टेबल पर एक अपनी ही उम्र और कदकाठ के सूटधारी व्यक्ति को बैठे कंप्यूटर ऑपरेट करते पाया। उसने दरवाजे पर दस्तक दी। कम इन। आवाज आई। वो दरवाजा खोलकर भीतर दाखिल हुआ। सूटधारी व्यक्ति ने संदिग्ध भाव से उसकी तरफ देखा। हेनरी? विमल मुस्कराता हुआ बोला। Yes, and who are you? Vimal, Victor का। ओ ओ please sit down. Thank you. I was expecting you. पर मेरे को तुम्हारा पहचान नहीं था और कब इधर आने का था। आई सी।
Any friend of Victor is a friend of mine. That's a nice ideal. क्या माँगता है? विक्टर कुछ नहीं बोला। उसने सहमति में सिर हिलाया, कुछ क्षण विचार किया। विराट जी फिर बोला, बोले तो विप्लव तुलाधर से मिला? हाँ। क्या जाना? उसके बारे में जाना, उसकी भैरव ब्रिगेड के बारे में जाना, लेकिन काफी न जाना, इस वास्ते इधर है। मेरे को भी ज्यादा कुछ नहीं मालूम। जो मालूम है वो हो सकता है वो न हो जो मैंने तुलाधर से कल की मीटिंग में जाना। That's quite possible. तो उसने उत्तर न दिया। बहरहाल भैरव ब्रिगेड से वाकिफ हो? विमल ने पूछा। हाँ। नेपाली बस्ती में हो, किसी ने जायन करने को न बोला? बोला, मैं नो बोला। क्यों? ऑलरेडी शिवसेना का मेंबर, एक टेम में दो पार्टी में कैसे होएगा? हूँ, मैं भैरव ब्रिगेड की फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन चाहता हूँ। मेरे को यकीन नहीं भैरव ब्रिगेड प्रवासी नेपालियों का हित चाहने वाले स्वयंसेवकों की जमात है और विप्लव तुलाधर इस माँ का बस प्रधान है, रहनुमा है। मेरे को सारे सिलसिले में कोई भेद जान पड़ता है जिसकी मैं कोई खोज खबर निकालना चाहता हूँ। आई सी। कोई राय दो, रास्ता सुझाओ कि ऐसा मैं कैसे कर सकता हूँ। एक दूसरा भेड़ू भी इसी फिराक में इधर नेपाली बस्ती में भटकता था। मर्डर हो गया उसका, गोवा एक्सप्रेस में सवार था जबकि रत्नागिरी के करीब कोई उसको स्टैब किया। फ्रीलांस जर्नलिस्ट बोलता था अपने आप को, स्टोरी पर काम करता था। विवेक दलबी द सेम। लेकिन उसका मर्डर तो बोलते हैं इस वास्ते हुआ क्योंकि वो एक लोकल मवाली के खिलाफ एक कत्ल के केस में गवाह था। मवाली इब्राहिम बटला? हाँ, वो भी विराट जी के साथ। हेनरी ने एक हाथ को दूसरे हाथ से जकड़ा, इस माफिक है। ऐसा? बरोबर, दलवी खुराफाती भीड़। क्या मालूम किस किस का लाइन क्रॉस किया और कौन कौन सा लाइन असल में एक ही कोर्ट में बोले तो all birds of the same feather. वो दो स्टोरीज पर एक टाइम में काम करता जान पड़ता था। एक नारकोटिक्स ट्रेड उसकी निगाहों में था और दूसरे ये नेपाली बस्ती। तुम्हारा ख्याल है उसकी तवज्जो का मरकज ये दोनों लाइनें एक भी हो सकती हैं।
क्या वांदा है? नशे का व्यापार इधर तक पसरा हुआ है या इधर का कोई व्यापार उधर तक पसरा हुआ है? हूँ, ये नई बात है जो तुमने मुझे सुझाई है और बिलाशक काफी दमदार बात है। अब सवाल ये पैदा होता है कि दूसरा ट्रेड क्या? क्या? मैं तुमसे पूछ रहा हूँ। मेरे पास जवाब नहीं है, इसलिए तुमसे पूछता है मैं। विमल को दमन वाले मिनी ट्रेलर में डेकोरेटिव आइटम्स के साथ मौजूद हथियारों और गोला बारूद का ख्याल आया। असला, वो बोला, आर्म्स स्मगलिंग। हेनरी ने उस बात पर विचार किया। इधर आए दिन कहीं न कहीं फिर वो बोला, दहशतगर्दी की बड़ी से बड़ी वारदात होती है और दहशतगर्दों के पास मॉडर्न से मॉडर्न हथियारों की गोला बारूद की कोई कमी नहीं पाई जाती। बाद में ऐसा तमाम हथियारों पर चीनी या पाकिस्तानी या रूसी या जर्मन मार्किंग पाई जाती है, जैसे कि असलाह की कहीं मंडी लगी हो जहां से कि कुछ भी बड़ी आसानी से खरीदा जा सकता हो। इस नेपाली बस्ती की ये खूबी है कि इधर पुलिस छोटी मोटी वारदात की वजह से ही आती है, जैसे कि चोरी हो गई है तो उम्मीद करती है कि चोरी का माल इधर से बरामद होगा। कोई डोमेस्टिक सर्वेंट कहीं कोई कत्ल की वारदात करता है तो उम्मीद करती है कि कातिल इधर छुपा होगा। कोई मेड घर वालों को नशे की दवा मिली, चाय पिलाकर घर का कीमती माल समेटकर गायब हो जाती है तो उसकी तलाश में पुलिस इधर पहुंचती है। दहशतगर्दी की वारदात के मुकाबले में ये छोटी मोटी बातें हैं जिनके लिए पुलिस इधर के बाशिंदों को जिम्मेदार ठहराती है और ये बात उनकी तवज्जो में नहीं आती कि इधर से बड़े कारनामों को अंजाम देने का सामान भी किया जा सकता है। नहीं सोचती कि इधर राई के नीचे पहाड़ छुपा हो सकता है। इधर के लोगों को पुलिस कार्यवाही का कोई विरोध न करने में अपना फायदा दिखाई देता है, इसलिए वो वक्त वक्त पर रोष प्रकट करके चुप हो जाते हैं। लेकिन विरोध तो होता है। मैंने सुना है विराट जी उनके लिए पुलिस के आला अफसरों से मिलते हैं, कोर्ट कचहरी तक करते हैं। तो क्या होता है? कोई इक्का दुक्का शख्स छूट जाता है लैक ऑफ एविडेंस की बिना पर, जिसने की देर सबेर वैसे भी छूट ही जाना होता है। ओ।
ये सब ड्रामेबाजी भी हो सकती है, एक खास मकसद के लिए, और वो खास मकसद ये है कि राई के नीचे पहाड़ छुपा रहे। पर नेपालियों का किसी दहशतगर्दी की वारदात के साथ नाम तो कभी नहीं जुड़ा। ये बात तो है। तुलाधर ने खुद मुझे बताया था कि भैरव ब्रिगेड के सभी मेंबर नेपाली नहीं हैं। उसने मुझे भी मेंबर बनने की पेशकश की थी। अभी तुमने कहा था कि तुम भैरव ब्रिगेड के मेंबर इसलिए नहीं बने क्योंकि शिवसेना के मेंबर हो। न होते तो भैरव ब्रिगेड का मेंबर बनने में तुम्हें कोई प्रॉब्लम होती नहीं। सो देयर आम राय ये है मीडिया की भी और पुलिस की भी कि उस जर्नलिस्ट का, विवेक दलवी का मर्डर इब्राहिम बटला नाम के मवाली के इशारे पर हुआ, पर अभी तुम्हारा मतलब है कि वो इशारा इधर से भी हुआ हो सकता है, नो? यस, हो सकता है, भले ही हुआ न हो, जब सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं तो इशारा इधर से क्या, उधर से क्या। You are right there. जो कुछ आज हमारे में डिस्कस हो रहा है उसका ख्याल कल मुझे नहीं आया था, वरना मैंने तुलाधर की भैरव ब्रिगेड का मेंबर बनने की पेशकश को कबूल किया होता, तब मुझे तुलाधर में और उसकी ब्रिगेड में घुसपैठ करने की सुविधा होती। अब बन जाओ, अब क्या प्रॉब्लम है? अब वो शक करेगा, जिस शख्स पर कहीं दाखिले के वक्त ही शक हो जाए वो ठीक से फंक्शन नहीं कर सकता, कोई कारामद नतीजा नहीं निकाल सकता। अब वहां घुसपैठ का कोई ऐसा तरीका सुझाओ जिससे मेरी शिनाख्त न हो सके। वो तरीका तो यही है कि तुम कोई और आइडेंटिटी अख्तियार कर लो। मतलब? I will explain. किसी मेकअप मास्टर को जानते हो? मेकअप मास्टर जिसे मेकअप में सूरत तब्दील करने में महारत हो। तत्काल विमल को इस्साभाई विगवाला का ध्यान आया जो कि कई बार उसके काम आया था, जिसने उसका पेस्टनजी नौशरवानजी घड़ीवाला का हुलिया बनाया था और सबसे बड़ा करतब उसे राजा Gajendra Singh N R I from Nairobi बनाकर किया था। जानता हूँ, वो बोला। वो तुम्हारा हुलिया ऐसा तब्दील कर सकता है कि विराट जी तुम्हें उस शख्स की सूरत में न पहचान सके जो पिछली रात उसके घर पर उससे आकर मिला था। कर सकता है। कब? कभी भी चाहो तो अभी। अभी? हाँ। यहाँ? यहाँ भी। वो यहाँ आ सकता है। मेरे बुलाने पर आ सकता है। बुलाओ।
विमल ने ईसाभाई विगवाला को फोन किया और उसे बताया कि उसने क्या करना था और करने के लिए कहाँ आना था। उस दौरान हेनरी ने एक दराज से कुछ तस्वीरें निकाली, उसने तस्वीरें विमल के सामने रखी। विमल ने देखा वो तकरीबन उसी की उम्र के एक व्यक्ति की तस्वीरें थी। उसके सिर पर घने, काले, घुंघराले बाल थे जो उसने बिना मांग के पीछे की तरफ रुख बनाकर संवारे हुए कलमे लंबी और बालों जैसी ही घनी थी और भवे घनेपन में बालों को मैच करती थी। मुंह पर फ्रेंच कट दाढ़ी थी और नीचे को लटकती मूछें थी। आंखों पर वो क्लियर व्हाइट लेंसेज वाला प्रत्यक्षत निगाह का चश्मा लगाए था। इस आदमी का नाम जॉन दयाल है और ये पिछले दो हफ्ते से विदेश में है और अभी काफी अरसा लौट के नहीं आने वाला। तुमको इस आदमी की सूरत अख्तियार करने का है। ये भैरव ब्रिगेड का मेंबर है? हाँ, हालिया मेंबर है, इसलिए इसके बारे में ज्यादा कुछ ब्रिगेड में कोई नहीं जानता। मेंबर बनने के बाद इसने एक ही मीटिंग अटेंड की थी कि विदेश चला गया था। मेंबरशिप कंफर्म करने वाला बैज मेरे पास कहाँ से आएगा? मेरे पास है। कैसे? यहाँ का एक नेपाली वेटर मेंबर बना था। जल्दी ही अक्ल आ गई थी और भैरव ब्रिगेड से अलग हो गया था। मेंबर बनते वक्त तो वो मेरे से कुछ नहीं बोला था, पर मेंबरशिप से किनारा करते वक्त उसने मुझे बताया था और अपना बैज भी मेरे को दिखाया था। बैज लौटाना नहीं पड़ता? लौटाना पड़ता है, पर कोई न लौटाए तो फांसी पर तो नहीं चढ़ा दिया जाता। ठीक। पूछे जाने पर सबसे आसान जवाब है कि खो गया। जो बैज लौटाए जाने के वक्त लौटाया न जाता हो, जो खो गया बता दिया जाता हो, वो मेंबर की कोई बड़ी शनाख्त तो न हुआ। बात तो तुम्हारी ठीक है, पर आइडेंटिटी के किसी दूसरे जरिए की मेरे को खबर नहीं। तो वो बैज तुम्हारे पास है? हाँ, मैंने ऐसी देखने का वास्ते बैज वेटर से लिया था, बाद में मैं लौटाना भूल गया और वेटर वापस मांगना भूल गया या उसने परवाह न की। वापस लेकर भी क्या करता, कहीं फेंकता ही। बरोबर। जरा देखें वो बैज। उसे बैज पेश किया। एन वैसा ही जैसा पिछली रात विप्लव तुलाधर ने उसे दिखाया था। पीली बैकग्राउंड पर क्रॉस बनाती दो खुखरियां। कल रात की मुलाकात में विमल बोला, तुलाधर ने मुझे ऐसा एक बैज दिखाया था।
जिसकी बैकग्राउंड नीली थी और बोला था वैसा बैज लाल भी होता था, पीला भी होता था और बैज के कलर से मेंबर की सीनियरिटी का पता चलता था। पीली बैज जरूर नए मेंबरान को जारी होता होगा। मेरा वेटर बहुत थोड़ा अरसा मेंबर रहा था, इसलिए ये पीला एंट्री लेवल का बैज उसे मिला। जॉन दयाल भी अभी एंट्री लेवल का ही मेंबर है, इसलिए उसका बैज ऐसी होगा। कहने का मतलब ये है कि तुम जॉन दयाल का बहुरूप धारण कर रहे हो तो तुम्हारे पास पीला बैज ही होना माँगता है। बोले तो अच्छा इत्तेफाक है कि मेरे पास पीला बैज है। तुम जॉन दयाल से कैसे वाकिफ हो? प्रभादेवी में नेबर है, एक ही हाउसिंग सोसाइटी में रहते भीड़ू आपस में वाकिफ हो ही जाते हैं। ठीक। तभी एक वेटर के साथ इस्सा भाई विग वाला वहां पहुंचा। वो कोई पचास साल का दुबला पतला सा संजीदा सूरत आदमी था जो कि बाईफोकल्स लगाता था। विमल ने उठकर उससे हाथ मिलाया और हेनरी से उसका परिचय कराया। फिर हेनरी ने उसके सामने तस्वीरें रखी और विमल ने बताया उससे क्या अपेक्षित था। ईसा भाई ने बड़ी बारीकी से तस्वीरों का मुआयना किया। नो प्रॉब्लम, फिर घोषणा की बाकी काम आसान पण विग के वास्ते मेरे को अपनी वर्क प्लेस कर वापस जाना पड़ेगा। कितना टाइम लगेगा? कुल कितना टाइम लगेगा? टेम विग में लगेगा। विग मेरे पास तैयार होते हैं, खाली उनमें जरूरत के मुताबिक अल्टरेशन करना होता है। कैसा भी विग चलता तो तीन चार मैं साथ लाया था, पर ये टिपिकल हेयर स्टाइल है इस वास्ते। ठीक ठीक, टाइम कितना लगेगा? ढाई घंटे। ठीक है, लगाओ। ढाई घंटे बाद विमल ने शीशा देखा तो खुद अपनी शक्ल न पहचाना सका। Thank you. विमल इस्सा भाई की तरफ घूमकर बोला। इस्सा भाई ने thank you की तरफ कोई ध्यान दिया हो ऐसा न लगा। बाकी की हिदायत पहले वाली ही है। इस्सा भाई उसे एक शीशी थमाता बोला, पहले की तरह इसमें लिक्विड गम पेंट है जो कि दाढ़ी, मूछ, भवों और विग को जोड़ने के काम के लिए है। मेकअप उतारने वाली खास स्पिरिट पहले इस गम पेंट की तरह ही शीशी में आती थी, लेकिन अब उसकी जगह इस उसने उसे एक कैन थमाया। स्प्रे कैन ने ले ली है। यूज करने का वास्ते टॉप पर लगा ये पिस्टन दबाने का नोजल से स्पिरिट का स्प्रे निकलेगा। पहले की तरफ हफ्ते में दो बार शेव करना भी जरूरी होगा।
हाँ, ऐसा नहीं करोगे तो लिक्विड गम पेंट की पकड़ कमजोर पड़ जाएगी। और बस। तुम्हारी फीस? वो मुस्कराया। चैम्बूर के दाता से कोई मुंबई वाला फीस लेता है? वो बोला। फिर भी मेरे को सर्विस का चांस दिया ना, यही मेरी फीस। ऐसा? हाँ, कभी बुलाना, कहीं बुलाना, टेम खोटी किए बिना हवा का माफिक पहुंचेगा। Thank you. जाता है। हेनरी ने घंटी बजाकर एक वेटर को बुलाया और इस साभाई को उसके हवाले किया। जॉन दयाल के पास पीछे हेनरी बोला, कोई प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी भी हो तो वो क्या बोलते हैं नॉर्थ इंडियंस के मुहावरे की जुबान में? सोने पर सुहागा। वही ईजीएस्ट आइटम बोले तो वोटर आई कार्ड। कल शाम तक वो मेरे पास होगा। गुड, अब मेकअप उतारोगे या ऐसे ही जाओगे? ऐसे ही जाऊंगा। वजह? न जाने क्यों जब से मैंने इस नेपाली बस्ती में कदम रखा था, मेरे को लगता था मैं किसी की निगाह में था। किसकी? मालूम नहीं, बहुत पैंतरेबाजी की लेकिन कोई निगाह में न आया। वहम हो सकता है, लेकिन नहीं भी हो सकता। निगाह रखने वाला शातिर हो, तजुर्बेकार हो तो खुद को अपने सब्जेक्ट की निगाहों से छुपाकर रख सकता है। इस वजह से मैं अपने मौजूदा बहुरूप में यहाँ से निकलना चाहता हूँ। तुम जिस रास्ते से आए थे उससे वापस नहीं जाओगे। मतलब? तुम फ्रंट से आए थे जो कि थिएटर वाली रोड पर है, भैरव बाजार में है, वापस पिछवाड़े के रास्ते से जाने का। ओ, अगर सच में कोई तुम्हारी निगाहबीनी कर रहा है तो ये भी एक तरीका है उसको डाज देने का। आओ। कई गलियारों से गुजरकर और दो मंजिल सीढ़ियों से उतरकर वे ग्राउंड फ्लोर के एक ऑफिसनुमा कमरे में पहुंचे। एक टिप तुमको देने का। वहां एकाएक हेनरी बोला। क्या? ढेर रोकड़ा पास रखने का, सबसे बड़ा गांधी का जितना बड़ा पुलंदा चमका सको चमकाने का। भैरव ब्रिगेड में बड़ा रोकड़ा चमकाने वाले का हर कोई रौब खाता है। कोर्ट में बोले तो money makes the mare go. Good, मैं तुम्हारी राय पर अमल करूंगा। हेनरी ने ऑफिस टेबल के पीछे जाकर कहीं लगा एक बटन दबाया।
ऑफिस की एक दीवार निशब्द अपनी जगह से सरकी, पीछे से एक बंद दरवाजा प्रकट हुआ जो हेनरी ने आगे बढ़कर खोला तो विमल ने पाया कि वो पिछवाड़े की एक गली में खुलता था जो कि काफी चौड़ी थी। जॉन दयाल को इधर से जाने का और इधर से आने का। हेनरी बोला विमल खन्ना को फ्रंट से उधर से आने का जिधर से वो आया और उधरी से जाने का। जाना तो ठीक है, तुमने कोई बटन दबाया और पैनल अपनी जगह से हट गई, आना कैसे होगा? हेनरी ने उसे एक चाबी सौंपी। बाहर से दरवाजे को लगती है, यही चाबी ताला खोलती है और पैनल को अपनी जगह से हटाती है। आई सी। एंटर करके चाबी लॉक में घुमाने का, दरवाजा बंद। फिर मेज के पीछू जाके वहां लगा काला बटन दबाने का, दीवार जो कि बोर्ड की दीवार की तरफ पेंट की हुई पैनल है अपनी जगह वापस। गुड। कुछ नाम भी तुम्हें मालूम होना मांगता है, मैं पेपर पर नोट करके देगा। किनके? उन भीड़ू लोगों के बतौर जॉन दयाल जिनसे तुम्हारा वास्ता पड़ेगा। नेपाली? हाँ, लेकिन अच्छी हैसियत वाले ट्रेडर तबके के। आई सी, ये ऑफिस किस काम आता है? यहाँ ग्राउंड फ्लोर पर ही नावल्टी एम्पोरियम है जिसमें नेपाली, भूटानी, तिब्बती आइटम्स बिकती हैं। कोई बड़ा बायर आता है तो उसको इधर रिसीव किया जाता है। जॉन दयाल बड़ा बायर, ओके? यस। इस लिहाज से इस कैपेसिटी में तुम कभी भी इधर आ सकता है। Thank you. हेनरी ने आगे बढ़कर उसके लिए दरवाजा खोला। उसने चौखट पर विमल से हाथ मिलाया। बाहर सड़क पर काफी आवाजाही थी, इसलिए विमल कदरन ऊंची आवाज में बोला, thank you. Thank you very much. मेरे को आपका वेयरहाउस पसंद, मेरे को आपका माल पसंद। एकाध दिन में लौटे के आता है और मेजर आर्डर प्लेस करता है। Thank you sir. Henry सिर नवाता बोला, you are most welcome always and good night sir. Good night. Vimal ने सड़क पर कदम रखा और सहज भाव से एक तरफ चल दिया।
एक काला साया गली में एक कूड़े के ड्रम के पीछे छुपा हुआ था। विमल ने गली के सिरे पर पहुंचकर मेन रोड की तरफ मोड़ काटा तो अपनी ओट छोड़कर साया बाहर निकला और फिर जैसे हवा में कदम रखता गली के दहाने पर पहुंचा। विमल उस घड़ी वो मोड़ काट रहा था जो भैरव रोड पर पहुंचाता था और अब आगे एवरेस्ट थिएटर की तरफ बढ़ रहा था। एक खंबे की ओट से काला साया उसे फुटपाथ की भीड़ से गुजरता आगे बढ़ता देखता रहा। हुलिया बदल लिया, चाल बदलती न सूझी वो होठों में बुदबुदाया न सूझा कि शिनाख्त के और भी जरिए होते हैं। विमल का नया बहुरूप अभी आजमाइश में नहीं आया था कि अपने पहले ही इम्तहान में फेल हो भी चुका था। जो नाम पते हेनरी ने विमल को लिखकर दिए थे, उनमें से तीन उस बाजार में ही थे। एक कल्याण थापा था जो कि जनरल स्टोर चलाता था, दूसरा श्रीभक्त खनाल था जो कि एक चाइनीज रेस्टोरेंट का मालिक था और तीसरा वैभव श्रेष्ठ था जिसका कि बाजार में आइसक्रीम पार्लर था। तीनों बड़े प्रेम भाव से जॉन दयाल से मिले। उसने कोट के कॉलर के नीचे लगा बैज झलकाया था तो कल्याण थापा उसने लॉज ब्रदर कहकर पुकारने लगा था और श्रीभक्त खनाल और वैभव श्रेष्ठ खुद ही भैरव ब्रिगेड की बातें करने लगे थे। आज मीटिंग है, कल्याण थापा बोला। अच्छा, आज है। तनिक हड़बड़ाहट का प्रदर्शन करता विमल बोला। है न जाने का? विमल ने हिचकिचाहट का प्रदर्शन किया। ओ कम ऑन ब्रदर, श्रीभक्त खनाल बोला। मैं बिजी, किसी को हैवी पेमेंट करने का। हैवी? दस लाख का। ओ, मॉर्निंग में करना, वैभव श्रेष्ठ बोला। आप लोग जा रहे हैं? हाँ, हम तो तीनों जा रहे हैं। मीटिंग है कहाँ? विराट जी के घर पर। फिर क्या प्रॉब्लम है? पहुंचूंगा, लेकिन पहले पेमेंट जो कि मैंने करीब ही वर्ली में करनी है। आप लोग पहुंचो, मैं आता हूँ। ओके। विमल ने कोई दस मिनट अकेले एवरेस्ट थिएटर के आसपास विचरते गुजारे, फिर अकेला मीटिंग स्थल पर पहुंचा। उसने फाटक को ठेलकर भीतर कदम रखा। लिफ्ट के आगे कुछ लोग लिफ्ट के इंतजार में खड़े थे।
लिफ्ट नीचे पहुँची, वो उसमें दाखिल होने लगे तो विमल ने उनके साथ लिफ्ट में सवार होने की कोशिश न की। लिफ्ट का दरवाज़ा बंद हुआ और वो ऊपर चली गई। दो मिनट बाद लिफ्ट नीचे पहुँची तो विमल खाली लिफ्ट में अकेला सवार हुआ। दो मंजिल ऊपर उठकर लिफ्ट रुकी, उसका दरवाज़ा खुला, उसने लिफ्ट से निकलकर बैठकमा हाल में कदम रखा और जाकर रेशम की डोरी खींची। बिलाश वहाँ प्रकट हुआ और संदिग्ध भाव से टुकर टुकर उसे देखने लगा। जॉन दयाल। विमल अधिकारपूर्ण स्वर में बोला, विराट जी को बोलो जाकर। बिलाश के मिजाज में तब्दीली आई। ज़ाहिर था कि वो जॉन दयाल की सूरत से वाकिफ नहीं था, लेकिन नाम से वाकिफ था। उसने आगे बढ़कर तत्परता से पीतल मंडा दरवाज़ा खोला। विमल ने विप्लव तुलाधर के दरबार में कदम रखा। वहाँ अपने राजसिंहासन जैसे आसान पर बिराजे विप्लव तुलाधर के सामने दो कतारों में एक दूसरी की ओर मुँह किए कोई दो दर्जन कुर्सियाँ लगी हुई थी, जिन पर उसके अनुयायी भैरव ब्रिगेड के कुछ गणमान्य सदस्य विराजमान थे। विमल हिचकिचाया सा ठिठका खड़ा रहा। तभी नए दोस्त बने तीन नेपाली व्यवसायियों में से एक ने कल्याण थापा ने उसे देखा। वो उठकर उसके करीब आया और उसने उसे तुलाधर के आसन के करीब की कुर्सी पर बिठाया। बैठने से पहले विमल ने तुलाधर का सादर अभिवादन किया, जिसका उसने मुस्कुराते हुए तत्काल जवाब दिया और उत्सुक भाव से उसकी तरफ़ देखा। विमल की निगाह पैन होती जनाबे हाजरीन पर घूमी तो उसे एहसास हुआ कि वहाँ मौजूद वो अकेला शख्स था जो कि नेपाली नहीं था। तो ये वजह थी तुलाधर की उसमें विशिष्ट दिलचस्पी की। मिस्टर जॉन दयाल। तुलाधर बोला। सर। विमल तत्पर स्वर में बोला। वो हैरान था कि जॉन दयाल नया मेंबर था, फिर तुलाधर उसे बाई नेम बाई फेस जानता था। हमें आपकी यहाँ आमद की खुशी है। Thank you sir. कुछ नए मेंबरान ऐसे होते हैं कि थोड़े ही अरसे में हमारी मूवमेंट में उनकी दिलचस्पी खत्म हो जाती है। मुझे खुशी है कि आपके साथ ऐसा नहीं हुआ है, होगा भी नहीं। Good, I am glad. इसका मतलब है आपने अपने फेलो मेंबर से हमारे मकसद को, भैरव ब्रिगेड के मिशन को ठीक से समझ लिया है। जी हाँ, और जो मैंने समझा है उससे मैं बहुत मुतासिर हूँ।
सिर्फ मुतासिर हैं या भैरव ब्रिगेड का हिस्सा होने में फक महसूस करते हैं? फक महसूस करता हूँ। I am glad, मुझे आपसे इसी जवाब की उम्मीद थी। कुछ क्षण के लिए खामोशी छा गई। उस खामोशी के दौरान बिलाश प्रेत की तरह अपने मालिक की कुर्सी के पहलू में जा खड़ा हुआ। उसके हाथ में एक छोटा सा बक्सा था जिसे खोलकर उसने तुलाधर की तरफ बढ़ाया। तुलाधर ने उसमें से एक नीला बैज बरामद किया। मिस्टर जॉन दयाल, वो बोला, यहाँ पर जितने आपके सहयोगी मौजूद हैं वो सब मिडिल आर्डर रैंक के हैं, यानी कि ब्लू बैज होल्डर हैं। सिर्फ आप न्यूकमर हैं, इसलिए येलो बैज होल्डर हैं। आप भैरव ब्रिगेड के मिशन से, मकसद से मुतासिर हैं। इस वजह से मैं आपसे मुतासिर हूँ और इस वजह से मैं चाहता हूँ कि आपका दर्जा भी आपके यहाँ मौजूद सहयोगियों के बराबर का हो, इसलिए आपको सम्मानित करते हुए मैं आपको मिडिल आर्डर रैंक में प्रमोट करता हूँ। Please come forward and receive the honour. Vimal उठकर तुलाधर के सामने जा खड़ा हुआ। तब तक बिलाश के हाथ में बक्से की जगह काल भैरव की एक मूर्ति आ चुकी थी। तुलाधर ने अपने दाएं हाथ के अंगूठे को मूर्ति के माथे के साथ सटाकर दबाया। फिर उसने विमल को और करीब आने का इशारा किया। विमल और आगे को सरका। तुलाधर के इशारे पर उसकी तरफ तनिक झूतो तुलाधर ने अपने दाएं हाथ का अंगूठा इसके माथे पर भवों के बीच टिकाकर जोर से दबाया और एक क्षण बाद हटा लिया। फिर उसे नया बैज सौंपा गया। विमल ने नीला बैज अपने कोट पर लगा लिया और पीला बैज वापस तुलाधर को सौंप दिया, जिसको उसने आगे बिलाश के हवाले कर दिया। सबने करतल ध्वनि की। तुलाधर ने इशारा किया तो विमल वापस अपनी कुर्सी पर जा बैठा। तीनों नेपाली व्यवसायियों ने उठकर उसके पास आकर उसे बधाई दी। फिर तुलाधर कुछ बोलने लगा जिसका एक अक्षर भी विमल की समझ में न आया। उसके अलावा सब विराट जी के प्रवचन को गौर से सुन रहे थे, इसलिए जाहिर था कि वो नेपाली में बोल रहा था। जब वो खामोश हुआ तो कुछ मेंबर एक एक करके उठकर उसके पास जाने लगे और उसके सामने खड़े होकर कुछ कहने लगे। उनके कहने के वक्त की विनयशीलता से विमल यही अंदाजा लगा पाया कि हर कोई अपनी कोई दरख्वास्त पेश कर रहा था और तुलाधर सबको संतोषजनक जवाब दे रहा था।
जो कुछ वहां हो रहा था विमल उससे बोर तो हो ही रहा था, नाउम्मीद भी हो रहा था। उसका जॉन दयाल वाला बहुरूप वहां चल गया था। उसकी रूह में उसने सोचा था कि उस खुफिया मीटिंग में कोई राज खुलेंगे जो कि उसके काम के होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। तभी उसे एहसास हुआ कि तुलाधर इतने उत्तेजित भाव से बोल रहा था कि चिल्लाता जान पड़ रहा था। उसके सामने सिर झुकाए एक मेंबर खड़ा था जो कि उसके आक्रोश का केंद्र बना जान पड़ता था। क्या हो रहा है? उसने अपने दाएं बाजू बैठे नेपाली से पूछा। नहीं समझे, नेपाली बोला। नहीं, इस आदमी को दहाल नाम है, इसका हिमाल क्लब जाने का था, अब ये बोलता है ये नहीं जाने का था। विराट जी वेरी एंग्री। काम बहुत जरूरी, अब खड़े पैर किसी और को हिमाल क्लब भेजने का। वो आदमी बार बार अपना बैज क्यों दिखा रहा है? बैज ही उधर इसका शनाख्ती निशान। लेकिन जाता तो किसी काम आता न। तब तक किसी तरह तुलाधर ने अपने गुस्से पर काबू पा लिया था। उसने उस आदमी को डिसमिस कर दिया और फिर मीटिंग भी बर्खास्त कर दी। मेंबरान एक एक करके वहां से रुखसत होने लगे। पीछे सिर्फ विमल रह गया। वो उठकर तुलाधर के समाने पहुंचा। मैं यहाँ अक्सर आना चाहता हूँ। विमल बोला, इजाजत दीजिए। इजाजत है, ये जगह खुला दरबार है, इसलिए यहाँ कभी ताला नहीं लगता, यहाँ किसी के आने पर कोई रोक टोक नहीं, दुश्मन के आने पर भी नहीं। भले ही मैं जानता हूँ तुम क्या सोच रहे हो और क्यों ठिठके। हाँ, भले ही कोई आए और आके मेरा कत्ल कर दे। बहुत दिलेरी की बात है। दिलेरी की नहीं, विश्वास की बात है। किस पर विश्वास की? भगवान पशुपतिनाथ पर विश्वास की। प्रभु में मेरी आस्था मेरा रक्षा कवच है, कोई मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता। ब्रावो। जब जी चाहे तुम यहाँ आ सकते हो, मैं ये भी नहीं पूछूंगा आना क्यों चाहते हो। तुम्हारा यहाँ सदा स्वागत है, तुम्हें रिसीव करके मुझे खुशी होगी। Thank you sir.
अगर तुम्हारे पास भैरव ब्रिगेड को देने के लिए टाइम है तो और भी खुशी होगी। टाइम है, क्या करना होगा बता दिया जाएगा। अगली मीटिंग की तारीख, वक्त, जगह की बाबत भी बता दिया जाएगा। तुम अपने फ्री टाइम को हमारा टाइम मानो तो बहुत कुछ बता दिया जाएगा। तुम्हारे से हमें कोई फायदा होगा मिस्टर जॉन दयाल, तो हमारे से तुम्हें भी कोई कम फायदा नहीं होगा। मुझे अपने फायदे की परवाह नहीं। नकली जोश दिखाता विमल बोला, परवाह हो न हो, होगा, आखिर एक हाथ दूसरे हाथ को धोता है, no? Yes sir. You can go now, good night. Good night sir. Bilash की निगाहबीनी में विमल वहां से रुखसत हुआ। वो वापस सड़क पर पहुंचा। अब उसके सामने एक नई समस्या मुंबई खड़ी थी। हिमाल क्लब। जाहिर था कि वो किसी जगह का नाम था जहां खास ही कुछ उस रात हो रहा था या होना अपेक्षित था, और जो खास वहां हो रहा था उसमें शामिल होने के लिए नया मिला बैज शनाख्ती निशान का रोल अदा कर सकता था। विप्लव तुलाधर ने वहां जाने के लिए जाकर किसी इवेंट में शामिल होने के लिए एक आदमी मुकर्रर किया था जो कि किसी वजह से वहां नहीं जा सका था या नहीं जाना चाहता था। अब तुलाधर उस नालायक नाफरमाबरदार आदमी की जगह किसी और को भेजने वाला था या भेज चुका था। किसको? रुखसत होते मेंबरान से तुलाधर ने एक करके बात की थी, तभी उसने किसी एक को उस नालायक आदमी की जगह लेने को बोला था। वैसा जॉन दयाल को भी तो बोला जा सकता था। तुलाधर ने बड़ी उदारता दिखाते हुए एक हाथ दूसरे हाथ को धोता है वाली मसल को कोट किया था, कहा था अगर तुम्हारे से हमें कोई फायदा होगा तो हमारे से तुम्हें भी कोई कम फायदा नहीं होगा। इस बात पर अमल करते हुए वो अपनी तरफ से ब्रिगेड को कोई फायदा पहुंचाने की, उसके किसी काम आने की कोशिश करता तो क्या वो नाजायज हरकत जान पड़ती। नया मेंबर जॉन दयाल ब्रिगेड के मिशन की खातिर खुद हिमाल क्लब पहुंच जाता तो क्या ये मुखिया की नाराजगी मोल लेने वाली हरकत होती? नहीं। उसके दिल ने जवाब दिया, उसकी अक्ल ने जवाब दिया। अब अहम सवाल ये पैदा होता था कि हिमाल क्लब क्या शय थी? शायद हेनरी बता सका हो। हेनरी बता सकता था, उसने बताया।
हिमाल क्लब उन स्थानीय लोगों के संगठन का नाम था, जिन पर कि विप्लव तुलाधर का कोई रौब गालिब नहीं था और जो भैरव ब्रिगेड को और उसके मेंबरान को शक की निगाहों से देखते थे, जो समझते थे कि भैरव ब्रिगेड मुंबई में नेपालियों का कोई भला नहीं कर सकती थी, अलबत्ता उन्हें उधर के सहज स्वाभाविक जनजीवन से अलग थलग कर सकती थी। हिमाल क्लब का हेडक्वार्टर नेपाली बस्ती में ही उसके सिरे पर स्थित अन्य रोड पर एक खस्ता हाल तीन मंजिला इमारत थी, जिसके ग्राउंड फ्लोर पर एक रेस्टोरेंट और रेस्टोरेंट में ही चलने वाला एक मनोरंजन स्थल था जहां लोग ताश, बिलियर्ड, टेबल टेनिस खेल सकते थे, झांग के घूंट लगा सकते थे, थुक्का खा सकते थे और नेपाली, भूटानी, तिब्बती, चीनी सूपों का आनंद ले सकते थे। हिमाल क्लब के मेंबरान का लीडर माधव देवकोटा था, जिसको कि प्रतिद्वंद्वी और विरोधी बताया था। पैदल चलता वो अपनी नई मंजिल की तरफ बढ़ा। तुलाधर ने अपना अब उसे ये अंदेशा नहीं सता रहा था कि कोई काला साया निहायत खुफिया तरीके से उसकी निगाहबीनी कर रहा होगा। ऐसी निगाहबीनी का मरकज तो विमल था। जॉन दयाल से किसी साये ने क्या लेना देना था जिसे कि वो जानता तक नहीं था। लेकिन उसकी अक्ल ने सिर उठाया। अब कोई भैरव ब्रिगेड का मेंबर उसकी निगाहबीनी करता हो सकता था, क्योंकि हर नए मेंबर की निगाहबीनी करना उस संस्था का स्थापित रिवाज हो सकता था। करें निगाहबीनी, जॉन दयाल की हो तो करेंगे। वो अन्य रोड पर और आगे अपनी मंजिल तीन मंजिला इमारत पर पहुंचा। इमारत पर एक विशाल साइन बोर्ड लगा था जिसके अंग्रेजी अक्षरों में हिमालय का वाई ए नहीं जल रहा था और हिंदी अक्षरों में यह नहीं जल रहा था और इस वजह से नाम जो वस्तुत हिमालय क्लब था हिमाल क्लब पढ़ा जा रहा था। उसने भीतर कदम रखा। भीतर एक हाल था जिसमें उस घड़ी कोई दर्जन भर लोग मौजूद थे जो कि सबके सब नेपाली जान पड़ते थे। रोशनी के नाम पर वहां कोई जगमग नहीं थी, लेकिन जितनी थी पर्याप्त थी। दो दो तीन तीन के ग्रुपों में वहां बैठे सब झांग पी रहे थे। उसकी निगाह पैन होती उन पर फिरी तो उसने महसूस किया कि वहां पीछे विप्लव तुलाधर के दरबार का कोई शख्स मौजूद नहीं था। दहाल भी नहीं, यानी कि विराट जी की फटकार का भी उस पर कोई असर नहीं हुआ था। हाल के पिछवाड़े में कुछ बंद दरवाजे थे जिनके पीछे क्या था विमल के पास जानने का कोई साधन नहीं था।
कुछ संदिग्ध निगाहें उस पर पड़ी जिनकी परवाह किए बिना विमल आगे बढ़ा और जाकर एक खाली टेबल पर बैठ गया। उसकी अपेक्षानुसार कोई वेटर उसके करीब न पहुँचा तो उसने अपना पाइप निकालकर मुँह में लगा लिया और उसे सुलगाकर प्रतीक्षा में उसके कश लगाने का अभिनय करने लगा। आखिर एक नाबालिग सा छोकरा उसके करीब आया और नेपाली में कुछ हिंदी में बोल। विमल बोला या इंग्लिश में बोल। आती। वो बोला और तत्काल उसके करीब से हट गया बोला। पीछे विमल ने अपने कोट की भीतरी जेब में मौजूद गन को टटोला और तनिक आश्वस्त हुआ। वहाँ का माहौल ऐसा अजीब था कि बार बार उसके भीतर से आवाज उठ रही थी कि वहाँ कोई अनहोनी हो सकती थी जिस सूरत में गन ही उसका आसरा बनने वाली थी। युवा वेटर वापस लौटा तो उसके साथ दो और व्यक्ति थे जिनके जबड़े भिंचे हुए थे और आँखों में स्पष्ट संदेह भाव था। हिमाल क्लब से? एक ने। विमल ने इनकार में सिर हिलाया पूछा। ड्रिंक माँगता है तो इधर झांग के अलावा कुछ नहीं है, किधर और जाओ। भैरव रोड पर कई बार है। दूसरा बोला। किसी और वजह से आए पहला बोला तो साफ बोलो। किसी और वजह से आया। विमल सतर्क भाव से बोला। क्या और वजह? जुबानी जवाब देने की जगह विमल ने उन्हें अपनी नई उपलब्धि नीले बैज की एक झलक दिखाई। क्या है? देखो। इस बार विमल ने उठकर अपना बैज चमकाया ताकि हर कोई देख पाता। इस बार उसका बैज सबको दिखाई दिया। जो नतीजा सामने आया उसकी विमल ने सपने में भी कल्पना नहीं की थी। जो बैज उसने शनाख्ती निशान के तौर पर पेश किया था, भैरव ब्रिगेड की इंट्रोडक्शन के तौर पर पेश किया था, उसने कुछ और ही काम किया। काम भी कैसा, जैसे आग में घी डाला हो। दोनों आदमियों के पीछे झपट कर और कई जने आ खड़े हुए। एक चाकू किसी के हाथ में चमका। भैरव ब्रिगेड का भड़वा। कोई नफरत भरे लहजे से बोला। चाकू वाला उस पर झपटा। विमल ने फुर्ती से पीछे छलांग लगाई और बड़ी मुश्किल से अर्धवृत्त में घूमते उसके चाकू के वार से बचा। तब तक दो और जनों के हाथ में चाकू चमकने लगे।
एकाएक इतनी गहमागहमी मची कि विमल को अपनी गन की तरफ हाथ बढ़ाना दूभर लगने लगा। दरवाजा उसके पीछे था जो कि जान बचाकर भागने का इकलौता जरिया था, लेकिन कदरन दूर था। किसी ने उसे जोर का धक्का दिया। वो भर भरा कर फर्श पर गिरा और इसी वजह से गले को निशाना बनाकर चलाए गए फायर। एकाएक फायर होने की आवाज आई। एक के बाद एक दो फायर दरवाजे की तरफ से। फिर दोनों फायरों के नतीजे सामने आए। के वार से बच गया। एक गोली उस आदमी के कंधे में लगी जो कि उसका गला काटने पर आमदा था। उसके हाथ से च निकलकर झंझनाता हुआ फर्श पर गिरा और वो अपना कंधा पकड़कर जहां खड़ा था वहीं बैठ गया। दूसरी गोली एक और चाकू वाले की कलाई पर लगी। उसके हाथ से भी चाकू निकल गया और वो भी अपनी कलाई थामकर पीड़ा से बिलबिलाने लगा। विमल बड़े यत्न से उठकर खड़ा हुआ और तेजी से पीछे हटा। एक नेपाली खुखरी लिए उस पर झपटा। फिर फायर हुआ। वो धड़ाम से विमल के सामने ढेर हुआ। गोली पता नहीं उसे कहाँ लगी। वाहे गुर, क्या हो रहा था? अब उसके सामने इकट्ठे हुए उसके आक्रमणकारी थमक गए और विस्फारित नेत्रों से विमल की पीठ पीछे प्रवेश द्वार की तरफ देखने लगे। विमल ने भी सावधानी से उनकी निगाहों का अनुसरण किया। काला साया। फिर भीड़ के पीछे से किसी ने एक बोतल फेंक कर मारी। दो फायर एक साथ हुए। बोतल के हवा में ही परखच्चे उड़ गए। कोई चीख मारकर फर्श पर ढेर हुआ। भागो! कोड़े की फटकार की तरह एक आवाज वातावरण में गूंजी, निकल लो। कौन बोला? काला साया, जो जरूर उससे मुखातिब था। कौन था वो? लेकिन तब वो सोचने का वक्त नहीं था। उसने अपनी गन निकालकर अपने हाथ में ली, उसे अपने सामने अपने संभावित आक्रमणकारियों पर ताना और सावधानी की प्रतिमूर्ति बना उल्टे पांव चलता दरवाजे की तरफ बढ़ा। कोई चिल्लाया।
विमल को कुछ समझ न आया, लेकिन शब्दों में ऐसी हिंसकता थी कि उसे समझते देर न लगी कि कोई अपने साथियों को ललकार रहा था कि भैरव बिग्रेड का भड़वा भागने न पाए। ललकार के जवाब में भीड़ की तरफ से कई फायर हुए और विमल का भ्रम टूटा कि वो चाकुओं और खुखरियों से ही मुकाबिल था। उसके पीछे से गोलियों की बाढ़ आई। नतीजतन आगे बढ़ते आक्रमणकारी फिर थमक गए, लेकिन जवाबी फायरिंग न रुकी। जाहिर था कि जिन नेपालियों के पास गन थी उन्होंने ओट ले ली थी और वहीं की से फायरिंग कर रहे थे। विकट स्थिति थी। काले साए से हासिल कवर के बावजूद किसी भी वक्त उसकी जान जा सकती थी। खामखा ही कोई गोली आकर उसकी खोपड़ी से, छाती से टकरा सकती थी। वाहे गुरु सच्चे पातशाह, तू मेरा राखा सबनी थांगी। इक्का दुक्का गोली चलाता उकड़ू हुआ वो पीछे दरवाजे की तरफ सरकता रहा। हवा में चलती कुछ गोलियां प्रकाश के साधनों से टकराई थी, जिनकी वजह से वहां फैला उजाला अब नीम अंधेरे में तब्दील हो गया था और जिस वजह से काला साया अब और काला लगने लगा था। वो अभी भी बहुत दक्षता से फायरिंग कर रहा था और उसे कवर दे रहा था। विमल की गन तब तक खाली हो चुकी थी। अतिरिक्त मैगजीन वो साथ नहीं लाया था, इसलिए अब वो उसके किसी काम की नहीं रही थी। वैसे भी उसकी सीमित फायरिंग ने कोई करतब करके नहीं दिखाया था। उसकी हिफाजत में जो किया था, काले साये ने किया था। सामने मौजूद तमाम सलामत नेपालियों ने मेजों की तिर, तिरछी पलटकर उनकी ओट ले ली थी और अब स्पष्ट रूप से वही सामने दिखाई दे रहे थे जो घायल थे और फर्श पर गिरे पड़े तड़प रहे थे। काले साये ने पीछे दरवाजा खोला और घरघराती सी आवाज में चिल्लाया, जंप। विमल ने घूमकर खुले दरवाजे में छलांग लगा दी और फायरिंग हुई। गोलियां उसके आजू बाजू चौखट से, दीवार से टकराई। दरवाजे के करीब से साये ने सामने कई फायर किए तो फौरन दूसरी तरफ से फायरिंग बंद हो गई। विमल सुरक्षित हिमाल क्लब से बाहर निकल गया। उसकी हिमायत करता, हिफाजत करता काला साया कहाँ गया, वो न जान पाया। कैसा करिश्मा था कि वो साया प्रेत की तरह उसकी हर जरूरत की जगह मौजूद होता था, पहले मलाड में और अब वहां उसने उसे निश्चित मौत से बचाया था।
उसके पीछे भड़ाक से दरवाज़ा खुला तो कहीं से दरवाजे पर गोलियाँ बरसी। दरवाज़ा तत्काल बंद हो गया। उसके पीछे दौड़ पड़ने को तत्पर आतताई तत्काल बंद। दरवाजे की ओट में कहीं छुप गए। सन्नाटा छा गया। कुछ क्षण बाद दरवाज़ा फिर इंच इंच करके खुलने लगा। दरवाजे की तरफ़ नामालूम जगह से फिर फायर हुआ। दरवाज़ा फिर बंद हो गया। तब तक विमल हिमाल क्लब से काफ़ी परे निकल आया था। अब ये निश्चित था जब तक काला साया कहीं मौजूद था, हिमाल क्लब का दरवाज़ा नहीं खुल सकता था, वहाँ से निकलकर कोई विमल के पीछे नहीं आ सकता था। पीछे पहली मंजिल की दो खिड़कियाँ खुली और उनमें से फायरिंग होने लगी। प्रत्यक्षता खिड़कियों में मौजूद गनमैन नीचे दरवाजे के पीछे मौजूद अपने साथियों को कवर दे रहे थे। अब दरवाज़ा किसी भी क्षण खुल सकता था और उसकी तलाश में आतताई बाहर अने रोड पर बिखर पड़ सकते थे। लेकिन तभी उनके मंसूबों में बड़ा व्यवधान आया। करीब ही कहीं पुलिस के फ्लाइंग स्क्वाड की आवाज़ गूंजी, तत्काल फायरिंग बंद हो गई और पीछे सन्नाटा छा गया। विमल खामोशी से, तेज़ी से फुटपाथ पर चलता रहा। पुलिस की एक जीप तेज रफ्तार से सड़क पर से गुजरी। विमल सड़क छोड़कर एक गली में दाखिल हो गया। साया। अब उसे सौ फ़ीसदी यकीन था कि वो कोई परछाइयों का खेल नहीं था। साय का वैसा ही वजूद था जैसा कि खुद उसका था। और वो नीलम नहीं था। हिमाल क्लब में दो बार जिस आवाज़ ने उसे चेताया था, निकल भागने को प्रेरित किया था, वो जनाना नहीं, मर्दाना थी। Asterisk asterisk asterisk. Vimal Henry के सामने मौजूद था और उसे पीछे हिमाल क्लब में हुए तमाम वाक्य की बाबत बता चुका था। वो अपना जॉन दयाल वाला मेकअप भी त्याग चुका था। तुम्हारा क्या ख्याल है? विमल ने उत्सुक भाव से पूछा, वहाँ वो लोग मेरे साथ ऐसे क्यों पेश आए? ज़ाहिर है कि तुम्हें भेदिया समझा, हेनरी गंभीरता से बोला, इसलिए अपना दुश्मन समझा। खाम खा नहीं खाम खा इधर सभी भैरव बिग्रेड से या विप्लव तुलाधर से मुतासिर नहीं है। सच पूछो तो हिमाल क्लब की स्थापना ही भैरव बिग्रेड की मुखालफत करने के लिए हुई है। मुखालफत की वजह?
दस्तूर है जमाने का, किसी की मशहूरी या तरक्की से कुड़ने वालों का कहीं घाटा नहीं होता, इसलिए जो चीज भी पॉपुलर होती है उसकी मुखालफत में कोई न कोई जरूर आन खड़ा होता है। खुद पर फोकस बनाने का ये भी एक तरीका होता है। विराट जी हैंड्स डाउन इधर के लोगों का रहनुमा बन जाए, प्रधान बन जाए, ये किसी को नहीं मंजूर। किसको? देवकोटा को, माधव दवेकोटा को। हिमाल क्लब का संस्थापक है, संचालक है। हाँ। क्या चाहता है? विप्लव तुलाधर की टांग खींचना चाहता है, उसे इस ऊंचे रुतबे से नीचे घसीटना चाहता है है जो उसने इधर के लोगों के बीच बना लिया हुआ ताकि वही रुतबा खुद हासिल कर सके। You said it sir. कुत्ते का कुत्ता very. Yes, dog eats dog, court में बोले तो। वहां सब मेरे गले क्यों पड़ गए? क्योंकि तुमने जाकर भैरव ब्रिगेड का बैज चमकाया, कंफर्म किया कि तुम दूसरे पाले के आदमी थे। मेरे को ऐसा हिंट मिला था कि वहां कोई शांतिवार्ता होने वाली थी और वहां विराट जी का एक शांतिदूत पहुंचने वाला था। वहां वो शांति दूत बनने की कोशिश मैंने की थी, इसलिए मैंने वो बैज चमकाया था। क्योंकि ऐसी कोशिश? विराज जी की निगाह में अपना क्रेडिट बनाने के लिए, उसका करीबी बनने के लिए, ताकि अपने मतलब की कोई जानकारी हासिल करने में मुझे सहूलियत होती। आई सी। अब मेरी समझ में आया कि क्यों वो शख्स विराट जी का कथित शांतिदूत वहां नहीं जाना चाहता था, नहीं गया था। जरूर उसे कहीं से हिंट मिल गया था कि वहां उसे शांतिदूत नहीं, दुश्मन का भेदिया समझा जाने वाला था। वो तो जाने से इनकार करके फजीहत से बच गया, खामखा जाकर उखल में सर दे दिया। वहां तो लोग मेरे नीले बैज पर निगाह पड़ते ही ऐसा भड़के के तौबा भली। खुदाई फरिश्ते की तरह वहां वो काला साया न पहुंच गया होता तो मेरा तो बोलो राम हो गया था। था कौन वो? क्या पता कौन था, लेकिन जो कोई भी था जाहिर है कि मेरा तरफदार था, जो ऐन मौके पर वहां पहुंचा। हाँ, जो कि हैरानी की बात है, बल्कि करिश्मा है। राइट।
इतनी गोलियाँ चली, कुछ निशाने पर लगती मैंने अपनी आँखों से देखी, कई लोग घायल हुए, कोई मरा भी हो तो कोई बड़ी बात नहीं, ऊपर से पुलिस पहुँच गई, जरूर गोलियों की आवाज सुनकर किसी ने उन्हें फोन किया था। वहाँ गोली खाने से तो मैं बाबे की मेहर से बच गया, लेकिन मेरी भीतर मौजूदगी के दौरान पुलिस वहाँ पहुँच गई होती तो मेरा अंजाम गंभीर होता। ओ वक्त रहते भाग निकलने की वार्निंग भी मेरे को उस काले साये ने ही दी थी। उसने मेरे पर डबल उपकार किया था। मुझे हिमाल क्लब के मेंबरान के हाथों छिन्न भिन्न होने से तो बचाया ही था, पुलिस के हाथों पड़ने से भी बचाया था। गॉड ब्लेस हिज सोल। लेकिन वो था कौन? क्या पता। बकौल विक्टर मन ही मन उसने सोचा, मुंबई में उपलब्ध उसके वैम्बूर के दाता के हजारों लाखों कद्रदानों में से कोई एक। और कौन? मेरे लिए और क्या हुक्म है? हेनरी बोला। एक दरख्वास्त है। क्या? कहने को मैं जॉन दयाल भैरव ब्रिगेड का मेंबर हूँ, लेकिन उसके स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग की अभी मेरे को कोई खबर नहीं। खासतौर से मुझे ये मालूम नहीं कि तुलाधर की बुलाई मीटिंग की खबर मेंबरान को कैसे लगती है, लेकिन मैं समझता हूँ इस इलाके में बसे तुम ये बात मालूम कर सकते हो। कर सकता हूँ, करूँगा। खबर मुझ तक कैसे पहुँचेगी? उसने एक क्षण उस बात पर मनन किया। विक्टर को बोलूंगा। ठीक। Asterisk asterisk asterisk. Vimal Chembur पहुंचा। वहां विक्टर और जॉर्ज मौजूद थे। किधर चला गया था बाप? विक्टर व्याकुल भाव से बोला। क्यों छ है? विमल ने मुस्कराते हुए पूछा। क्योंकि मेरे को फिक्र। खाम खा। बाप है ना। खाम खा। अभी मैं तेरे सामने सालम वन पीस खड़ेला है कि नहीं? वो तो तू खड़ेला है by the grace of God of God, पर मेरा एक रिक्वेस्ट को यस बोल। क्या रिक्वेस्ट? बाप, अकेला मत निकल लिया कर। अच्छा। हाँ। कितने भीड़ू साथ होने चाहिए? बीस? पचास? बाप, तू बात को सीरियस करके नहीं ले रहेला है। लास्ट नाइट मलाड में क्या हुआ भूल भी गया मालूम पड़ रहेला है।
वो फिर हुआ। क्या? नेपाली बस्ती में, विक्टर, उधर भी एक काला साया ही मेरे को सेव किया। काला साया। जो तू समझता है तेरा वाइफ। जो कोल्हापुर से उड़कर आया। अब नहीं समझता। काहे? विमल ने उसे अपने जॉन दयाल के बहुरूप के बारे में बताया और हिमाल क्लब के फेरे से ताल्लुक रखता बाकी किस्सा भी बयान किया। तू मुंबई में मेरे कई कद्रदान मेहरबान बताता है। फिर बोला, बेशुमार। विक्टर बोला, तेरे एक इशारे पर जान दे देने को तैयार। ठीक ठीक, मैं ये मान के चलता हूँ कि उन्हीं में से किसी एक ने मेरा मुहाफिज बनने की कोशिश की, क्योंकि और कोई तो मुझे बतौर वॉलंटियर ये काम करने का तमन्ना दिखाई नहीं देता। वही काला साया बन के बावते जरूरत मेरे काम आने के लिए मेरे पीछे लगा। किसके पीछे लगा? तेरे बाप। मेरी उस सूरत के जो तुझे इस वक्त दिखाई दे रही है, ठीक? बरोबर। लेकिन हिमाल क्लब तो मैं जॉन दयाल के बहुरूप में पहुँचा था। उस बहुरूप में जिसमें विप्लव तुलाधर भी मुझे नहीं पहचान सका था। बोले तो? विक्टर के स्वर में उलझन का पुट आया। फर्ज कर जिस वक्त मैंने लोअर परेल की नेपाली बस्ती में कदम रखा, उस वक्त वो काला साया जो कोई भी वो था मेरा निगहबान बना मेरे पीछे था। मैं वहाँ भैरव बाजार में विचरता रहा और फिर तेरे कजन हेनरी के बार में गया। काले साये ने मुझे फ्रंट से बार में दाखिल होते देखा, लेकिन बार में मेरे पीछे दाखिल न हुआ हुआ होता तो वो मुझे दिखाई दिया होता। जाहिर है कि वो बाहर मेरे वापस बाहर निकलने का इंतजार करता रहा। मैं उधर से बाहर न निकला। मैं जॉन दयाल का बहुरूप धारण करके पिछवाड़े के रास्ते बाहर निकला और आगे हिमाल लब पहुंचा जहां जो कोहराम मचा उसमें उसने फिर नमूदार होकर मेरी जान बचाई। अब सवाल ये है कि ऐसा क्यों कर मुमकिन हुआ कि काला साया जो विमल के पीछे था वो जॉन दयाल के भी पीछे था। विक्टर सोचने लगा, ऐसा एक ही तरीके से मुमकिन है। फिर बोला, कौन सा तरीका? तेरा नवा बहुरूप साए पर नहीं चला था विप्लव तुलाधर करके जो भीड़ू तू बोला, उस पर चला सो चला, साए पर नहीं चला था उसने तेरी नई सूरत में भी तेरे को पहचाना था। फिर वो काला साया कोई आम आदमी तो न हुआ। ऐसी पैनी भेदी निगाह रखने वाला भीड़ू तो कोई खास ही आइटम हुआ। बोलो तो बरोबर। कौन?
बाप, जो तेरे मुरीद हैं, उनमें से कोई है तो मैं मालूम करेगा, करके रहेगा। गुड। तभी विक्टर की जेब में उसके मोबाइल की घंटी बजी। उसने कॉल रिसीव की। कजन हेनरी है लाइन पर। फिर बोला, तेरे को पूछता है। मेरे को दे। विमल बोला। उसने विक्टर से लेकर मोबाइल अपने कान से लगाया। तुम्हारे जाने के बाद इधर की कुछ और बातें मेरी जानकारी में आई। हेनरी की आवाज उसके कान में पड़ी जो मैं सोचा तुम्हारे को मालूम होना माँगता था। कौन सी बातें? एक तो इस बाबत हिंट मिला है, माधव देवकोटा, हिमाल क्लब के नेपाली मेंबरान का लीडर, विप्लव तुलाधर के खिलाफ क्यों है? वो तो तुमने बोला ही था, तुलाधर की पॉपुलरिटी से जलभुन कर उसकी टांग खींचना माँगता था और उसकी जगह खुद पर फोकस बनाना माँगता था। वो वजह तो है ही, एक और वजह का भी हिंट मिला है। ऐसा? हाँ, ऐसा हिंट मिला है कि तुलाधर का किसी ऐसे काम में हाथ है, उस काम की वजह से उससे ऐसे लोगों का साथ है जो कि इधर की नेपाली कम्युनिटी के हित में नहीं। तुलाधर अपने या अपने नए बने दोस्तों के किसी नापाक मकसद की खातिर भैरव ब्रिगेड के मेंबरान की लाइफ को रिस्क में डाल रहा है। माधव देवकोटा खुद को नेपाली कम्युनिटी का तुलाधर से बड़ा वेलविशर मानता है, इस वजह से वो तुलाधर के ऐसे किसी प्रोजेक्ट के खिलाफ है और उसे एक्सपोज करना माँगता है। प्रोजेक्ट क्या? नहीं मालूम। नारकोटिक्स ट्रेड, जिस पर कि विवेक दलवी रिसर्च कर रहा था, या आर्म्स स्मगलिंग, जिसका कि जिक्र तुमने हमारी रूबरू मीटिंग में किया था। लेकिन ये सब अंदाजे हैं। प्रोजेक्ट, खास प्रोजेक्ट, इन दोनों में से कोई हो सकता है या कोई तीसरा, चौथा, पांचवा हो सकता है। बहरहाल अहम और जिक्र के काबिल बात यह है कि माधव देवकोटा खाली कुढ़न के हवाले होकर विप्लव तुलाधर के खिलाफ नहीं है। मुखालफत की कोई और भी वजह है जिसको तुलाधर हवा नहीं लगने देना माँगता, लाइक दैट को tat let sleeping dogs lie. ठीक। इस वास्ते हिमाल क्लब को सुलह शांति का पैगाम देता है। कैसे? उधर स्पेशल एनवाय भेजता है, दूत करके जो बोलते हैं भेजता है। दहाल बोले तो वो दूत दहाल? मैं किसी दहाल को नहीं जानता, कौन है वो।
वो दूत अपवायंत किया गया जान पड़ता था, लेकिन उधर पहुँचा नहीं था। मेरे सामने उसने तुलाधर को सारी बोला था और डांट खाई थी, खुफिया तरीके से जिसकी जगह लेने की मैंने मूर्खता की। तुमने क्या किया? मुझे नहीं मालूम उसकी खबर तुलाधर को हो सकती थी या नहीं। उसने क्या किया, वो सुनो। क्या किया? उसने भैरव ब्रिगेड के तीन मेंबरान का एक डेलीगेशन सुलह सफाई, अमन चैन डिस्कस करने के लिए हिमाल क्लब भेजा जो कि उधर माधव देवकोटा से मिलता और तुलाधर के रिप्रेजेंटेटिव्स के तौर पर उसे समझाता कि आपस में लड़ने झगड़ने का कोई फायदा नहीं था, एकजुटता बनाए रखने में ही प्रवासी नेपालियों की भलाई थी। वो तीन भीड़ू उधर पहुँचे तो उन्होंने वहाँ हिमाल क्लब में दंगे का माहौल पाया और तफ्तीश के लिए बाकायदा पुलिस को वहाँ पहुँचा पाया। पुलिस पता लगा पाई कि असल में वहाँ क्या हुआ था। नहीं, लेकिन जो अफवाहें गर्म है, उनमें से दो सुनने लायक है। एक तो ये कहती है कि भैरव ब्रिगेड के तीन मेंबरान को धोखे से उधर बुलाया गया और फिर वहाँ उन पर हमला कर दिया गया जो कि किसी तरीके में जान बचाकर वहाँ से निकल भागने में कामयाब हो गए। दूसरी कहती है कि हिमाल क्लब के मेंबरान में ही कुछ डिफरेंसेस खड़े हो गए जिनकी वजह से वो आपस में ही लड़ने भिड़ने लगे। आई सी। पुलिस के पहुँचने का बाद माधव देवकोटा हिमाल क्लब पहुँचा था या वो पहले से वहाँ मौजूद था ये बात साफ नहीं हो पाई, लेकिन बताया जाता है उसने पुलिस के सामने दावा पेश किया था कि भैरव ब्रिगेड ने हिमाल क्लब पर बाकायदा हमला किया था। पुलिस को ये दावा कबूल हो गया? नहीं। वजह? वजह यही है कि उनकी निगाह में माधव देवकोटा के मुकाबले में विप्लव तुलाधर उर्फ विराट जी ज्यादा मुअज्जिज, ज्यादा काबिल एतबार भीड़ है। ये तो तुलाधर के लिए क्रेडिट वाली बात है। In comparison to Madhav Devkota, boss, like that quote, lesser of the two evils. ठीक, आखिरकार पुलिस का एतबार किस बात पर बना? इसी बात पर कि जो हुआ हिमाल क्लब के मेंबरान में हुआ, वो आपस में ही लड़ भिड़ पड़े। तुम्हारा एतबार किस बात में है? बॉस, मेरे को तो असलियत मालूम है, इसलिए मैं तो यही कहूँगा कि वो लोग अपने बीच दुश्मन के आदमी को तुम्हें पाकर भड़के।
ऐसा है तो उन दोनों पार्टियों की हिमाल क्लब की और भैरव ब्रिगेड की आपसी कलह, आपसी अदावत तो एक स्थापित तथ्य हुआ। नो डाउट। श्योर। इसी वजह से ये भी कहा जा सकता है कि गोवा एक्सप्रेस में उस पत्रकार विवेक दलवी का कत्ल हिमाल क्लब के इशारे पर हुआ। क्यों? क्योंकि पता चला है कि वो भैरव ब्रिगेड को मेंबर बन गया हुआ था। इसका मतलब ये हुआ कि वो तुलाधर के मुखालिफ नहीं था, उसका, उसकी भैरव ब्रिगेड का तरफदार था। फर्जी घात लगाने के लिए, अपना कोई मतलब हल करने के लिए। आई सी। लेकिन हिमाल क्लब को इस बात की खबर नहीं थी, इसलिए उन्होंने दुश्मन को चोट पहुंचाने की मंशा से उसका गोवा जाती ट्रेन में कत्ल करा दिया। हाँ, चाकू खुखरी चलाना नेपाली मवालियों का स्टाइल है, वो लोग खामोश हथियार को प्रेफर करते हैं। हेनरी, तुम्हारी हर बात से मुझे इत्तेफाक है, लेकिन इस बात से नहीं। बोले तो विवेक दलवी के कत्ल में हिमाल क्लब का हाथ नहीं था। Are you sure boss? Yes I am. मुझे यकीनी तौर पर मालूम है कि वो कत्ल इब्राहिम बटला के इशारे पर हुआ था और उसी के एक आदमी ने किया था। पन boss, how are you so sure? Eye witness की वजह से कत्ल का एक चश्मदीद गवाह है जिसने बटला के आदमी के तौर पर कातिल को पहचाना था। ओ बोले तो like that quote what was cooking here, वो उसके मर्डर का रीजन नहीं था, उसका कत्ल बटला के खिलाफ आई विटनेस को एलिमिनेट करने के लिए हुआ जो कि वो विवेक दलवी था। एग्जैक्टली। बोले तो हिमाल क्लब उस कत्ल की जिम्मेदारी से बरी? हाँ। बॉस, तुम पक्की करके बोलता है तो। और that's all for the time being. Good night बोलता है बॉस, संबंध विच्छेद हो गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। सिंगापुर में लेट नाइट डिनर पर माइकल हुआन की अपने बॉस रोकियो फिगुएरा से मुलाकात हुई। उस मुलाकात के दौरान रॉस ऑर्नाल्डो भी मौजूद था। मैं आपको हुआन बोला स्वैन नैक पॉइंट पर हो रही कॉन्फ्रेंस की तैयारियों की रिपोर्ट देने के वास्ते आपके हुक्म के मुताबिक इधर आया था, लेकिन अब एक और भी इम्पोर्टेंट बात है मेरे पास बोलने को। आई सी। आफ्टर डिनर कोनियाक ब्रांडी चुसकता फिगुएरा बोला।
पहले कौन सी बात सुनेंगी? स्वैन नैक पॉइंट की या जो मेरे पास अलग से है? स्वैन नैक पॉइंट की first thing first, Jasraj Raheja से मैं आजकल आउट ऑफ कांटेक्ट हूँ, इसलिए पहले उधर की बोलो, उधर क्या प्रोग्रेस है? वेरी वेल। आइंदा दस मिनट हुआन ने ये बखान करने में लगाए कि स्वैन नैक पॉइंट नाम के आइलैंड पर जो कि कभी आर्म्स स्मगलर अब्दुल मजीद दलवई की बादशाहत होता था, जिसे कि सोहल ने उजाड़ दिया था, क्या हो चुका था, क्या हो रहा था और क्या होना बाकी था। गुड। वो खामोश हुआ तो फिगुएरा बोला, this means at the most one week में उधर सब फिनिश हो जाएगा। कॉन्फ्रेंस के काबिल सब फिनिश हो जाएगा। That's what I want. अब अपने वाली इंपॉर्टेंट बात बोलो। आपको मालूम है कि उधर मुंबई में कोई दफेदार के ट्रेड पर हावी होने की कोशिश कर रहा है। दफेदार को धक्का देकर या एलिमिनेट करके खुद उधर के रीजन में हेरोइन का सोल डिस्ट्रीब्यूटर बनने की कोशिश कर रहा है। कालिया एंथोनी, कोई नया भाई, वही जो उधर 20% कम रेट पर दफेदार के मुकुल देसाई जैसे स्टेडी कस्टमर्स को हेरोइन डिस्ट्रीब्यूट किया। वही बॉस, मिलियन डॉलर क्वेश्चन ये है कि दफेदार के कंपटीशन में सप्लाई करने के लिए उसके पास हेरोइन किधर से आया? अपना रॉस का आइडिया है कि पाकिस्तान से आया, अफगानिस्तान से आया। देसाई को कालिया एंथोनी का आदमी बोला कि उनका माल लाओस में बनता है, थाईलैंड से आता है, गुजरात में उतरता है और थोड़ा थोड़ा करके रोड के रास्ते मुंबई पहुंचता है। बंडल, सब बंडल। वाई? आप जानता है बॉस, ये सब ऑर्गेनाइज करने के लिए एक बड़ा एक्सपीरियंस्ड ऑर्गेनाइजेशन होना मांगता है। वो सो कॉल्ड भाई कालिया एंथोनी कल तक जिसका कोई नाम नहीं जानता था, कैसे आनन फानन ऐसा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन खड़ा कर सकता है? You tell me. नहीं खड़ा कर सकता। तो फिर उसके पास डिस्काउंट रेट पर बेचने के लिए हेरोइन किधर से आता है? किधर से भी नहीं आता, वो हमारा माल है। क्या जो माल उसने डिस्काउंट रेट पर देसाई को सप्लाई किया है, वो मैंने आज मॉर्निंग में आने से पहले देसाई के पास जाकर एग्जामिन किया था। बॉस, वो हमारा माल है। How can it be? वो गारंटीड हमारा माल है। कैसे मालूम?
बोलता है, अभी जो ट्वेंटी केजी बिग एव उधर बॉम्बे बेकरी की मार्फत आगे सप्लाई हुआ, वो एज ए स्पेशल केस दो दो सौ ग्राम की थैलियों की पैकिंग में था ताकि हर थैली बेकरी के एक पाव में छुपाई जा सकती। हर थैली में निन्यानवे percent pure uncut number four heroin थी, टाइगर ब्रांड का ठप्पा था और हमारी सीक्रेट मार्किंग थी। कालिया एंथोनी के सप्लाई किए गए माल में से जो एक थैली देसाई ने मुझे दिखाई थी, वो वही थी। हमारी हमारी सीक्रेट मार्किंग वाली? एग्जैक्टली, अभी सोचो बॉस, जो माल दफेदार को सप्लाई हुआ, जिसका वो देसाई और उस जैसे डीलरों से आर्डर माँगता है बट आर्डर नहीं मिलता, वो इस सो कॉल्ड कालिया एंथोनी के पास कैसे पहुँच गया? हम दफेदार को उसके मोबाइल पर फोन लगाते थे, आखिरकार फिगुएरा बोला तो जवाब में दफेदार बोलता था और हर बात का एन करेक्ट जवाब देता था। फिर मालूम हुआ कि वो अपना इनायत दफेदार नहीं, उसका भतीजा सादत दफेदार था जिसे इनायत दफेदार ने सब सिखाया पढ़ाया हुआ था और खुद वो किसी वजह से अपने किसी मिशन की खातिर अपने आदमियों के साथ अंडरग्राउंड था। भतीजे सादत दफेदार ने आज मॉर्निंग में पूछे जाने पर कंफर्म किया था कि बॉम्बे बेकरी में वन मिलियन डॉलर का पेमेंट इनायत दफेदार जमा कराया और उधर से सौ पाव में छुपी ट्वेंटी केजी बिग एच का सप्लाई वो सादत दफेदार नेफ्यू उठाया। अगर वही माल आगे किसी कालिया एंथोनी के जरिए सप्लाई हो रहा है तो फिर वो इनायत दफेदार के पास कैसे हो सकता है? इनायत दफेदार उसका आर्डर माँगता कैसे हो सकता है? बॉस, इसी बात पर तो जोर है, नहीं हो सकता। यानी कि भतीजे ने झूठ बोला कि अमाउंट अंकल जमा कराया, डिलीवरी वो उठाया। बॉस, कोई भतीजा है ही नहीं, अंकल ही भतीजा है और अंकल कोई और है। कालिया एंथोनी। और तो कोई कैंडिडेट इस ऑनर के लिए इस वक्त दिखाई नहीं देता। हूँ। ये एक बड़ा झूठ का जाल है जो एक इकलौते आदमी का फैलाया हुआ है। दफेदार से ताल्लुक रखती एक बात गलत साबित हुई है तो समझो बाकी बातें भी गलत हैं। It stands to reason. For example for example दफेदार टेम्परेरी अपने साथियों के साथ अंडरग्राउंड नहीं है, हमेशा के लिए अंडरग्राउंड है, दफन है, खत्म है। ये बात गलत है कि विंस्टन पॉइंट को आग दुश्मन को मिसगाइड करने के लिए उसने खुद लगाई, कोई कैसे यूँ मिसगाइड हो सकता है? असल में क्या हुआ होगा?
बंगला दुश्मन ने फूंका, साथ में दफेदार और उसके आदमी भी फूंक गए और दफेदार की मौत को ज्यादा से ज्यादा देर तक राज बनाए रखने के लिए लेफ्टओवर्स का सफाया कर दिया। वहां हुई आगजनी का नामोनिशान मिटा दिया। दुश्मन कौन? सोहल? दफेदार का दावा था कि उसने राजा साहब उर्फ सोहल को खत्म करवा दिया था, लेकिन अब ये दावा झूठा साबित हो चुका है। एशली क्राउन प्लाजा के बम विस्फोट में जो शख्स मरा था वो राजा साहब नहीं था। ये बात उधर का तमाम मीडिया बोलता है और पुलिस इसकी तस्दीक करती है। बॉस ने मालूम किया है, आर्नाल्डो पहली बार बोला कि सोहल तो तब मुंबई में था ही नहीं, अभी भी नहीं है। फिगुएरा बोला। तो फिर दुश्मन कौन? आर्नाल्डो बोला। कौन? फिगुएरा बोला। फिर तो जरूर कालिया एंथोनी माइकल हुआन बोला, जो कोई भी वो है। उसने दफेदार को फिनिश किया और ये मिथ खड़ी की कि वो जिंदा था ताकि लगता कि वो उसका कंपटीटर था और उसको कंपटीशन देकर धंधे से आउट करना मांगता था। ऐसा हिंट I remember now पाववाला भी मेरे को ड्रॉप किया था। ऐसा करने की क्या जरूरत थी? नए आदमी को कोई आर्डर नहीं देता, देसाई ने भी किधर दिया था। नए आदमी के सामने कोई कबूल तक नहीं करता कि वो हेरोइन सप्लायर था। देसाई ने आखिरी दम तक नहीं किया था, लेकिन जब कोई रेगुलर डिस्ट्रीब्यूटर के कंपटीटर के तौर पर सामने आए और इस बेट के साथ फंक्शन करे कि वो कंपटीटर से दफेदार से सस्ता माल बेचेगा तो उस पर एतबार करना पड़ता है कि वो अपने ही ट्रेड का आदमी था, इसलिए एतबार के काबिल था। फिर तो ये कालिया एंथोनी बहुत चालाक और होशियार आदमी हुआ जिसने अपने को ट्रेड में एस्टेब्लिश करने के लिए ऐसा कनिंग रूट चुना। You said it boss. फिर तो बाई इन्फ्रेंस हम ये भी कह सकते हैं कि उसी ने दफेदार को खत्म किया और उस कोशिश में उसका पर्सनल मोबाइल उसके हाथ में आ गया जिसका इस्तेमाल, बड़ा कामयाब इस्तेमाल, उसने ये मिथ खड़ी करने में किया कि दफेदार जिंदा था और वो दफेदार को कट थ्रोट कंपटीशन दे रहा था। एग्जैक्टली। लेकिन बॉस आर्नाल्डो बोला, आपने खुद बोला कि 20 परसेंट लेस रेट पर हेरोइन सप्लाई करना मुमकिन नहीं था।
सप्लाई करना मुमकिन था। फिगुएरा बोला, मुमकिन है, वो कर ही रहा है, लेकिन करते रहना मुमकिन नहीं है। तो तो यही कि जब दफेदार के सारे ग्राहक उसके कब्जे में आ जाएंगे तो पसर जाएगा, फिर करेक्ट रेट पर सप्लाई करेगा। ऐसा न हुआ तो वो डिस्काउंट रेट पर ही माल सप्लाई करता रहा तो? फॉर आर्ग्यूमेंट सेक पूछता है, बॉस, तो तो हमारे लिए प्रॉब्लम होगी, तो उधर के हमारे डीलर्स कॉम्पिटिटिव रेट पर हमारे से माल की मांग करेंगे। उनको राइट होगा ये कहने का कि जब दूसरे सोर्स से ट्वेंटी परसेंट लेस पर माल मिल रहा था तो वो क्यों हमें I mean हमारे डिस्ट्रीब्यूटर को ऑर्डर करें। But boss, this is all academic. In practice वो नया आदमी कालिया एंथोनी फर्दर सप्लाई के लिए और माल कहाँ से लेगा? हम ही से लेगा। फिर हमें क्या प्रॉब्लम है? फिर दफेदार का हमें क्या मीठा है? वो क्या हमारा कोई सगे वाला है? इस धंधे में कोई किसी का सगे वाला नहीं होता। ठीक, यानी कि हमें नए आदमी कालिया एंथोनी से डीलिंग कबूल। इन प्रिंसिपल कबूल, बट मुलाकात होना जरूरी। हमें मालूम होना चाहिए वो कैसा आदमी है। मुलाकात कैसे होगी? हुआन अरेंज करेगा। वो अपने आदमी के जरिए ही सही पाववाला के कांटेक्ट में आया, देसाई के कांटेक्ट में आया, उनमें से कोई उस तक हमारा पैगाम पहुंचा सकता है कि उससे मीटिंग होना जरूरी। फिर देखेंगे। एक्सक्यूज मी बॉस, अगर वो सोहल निकला तो? तो भी देखेंगे, हालांकि मुझे उम्मीद नहीं कि ऐसा होगा, खत्म कर देंगे। परसों फोन पर इब्राहिम बटला मेरे को साफ हिंट दिया कि दफेदार फिनिश था और उसके फोन से जवाब देने वाला शख्स सोहल था। तब मैंने ही उसको दलील देकर समझाया था कि वो सोहल नहीं हो सकता था क्योंकि वो नारकोटिक्स ट्रेड के सख्त खिलाफ था। तो नहीं होगा, we have to keep all options open. Figueira Juan की तरफ घूमा। What to do you say, Michael? I am with you, boss. Juan तत्पर स्वर में बोला। You will locate this Kalia Anthony at your earliest? Yes, boss. Good, I am glad.
और आर्नाल्डो ने जल्दी से जोड़ा सोहल का भी पता करने का कि वो अभी बाहर ही है या मुंबई लौट आया हुआ है। ओके, हुआन बोला। Anything else? No boss. So I order another round of cognac. Asterisk asterisk asterisk. आधी रात को जब विमल सोने की तैयारी कर रहा था तो उसकी निगाह दफेदार वाले मोबाइल की स्क्रीन पर पड़ी। उस पर एक इनकमिंग मैसेज की और पांच मिस्ड कॉल्स की हाजिरी दर्ज थी। नेपाली बस्ती की अफरातफरी में एक मर्तबा भी उसकी तवज्जो मोबाइल की तरफ नहीं गई थी। मिस्ड कॉल पांचों जीनत की थी, जिनका होना न होना अब उसके लिए एक बराबर था। मैसेज आया होना हैरानी की बात थी। पिछले शनिवार से वो फोन उसके कब्जे में था, वो पहला मौका था जबकि उस पर एक एसएमएस रिसीव हुआ था। उसने मैसेज खोला तो पाया वो भी जीनत का था। जाहिर था कि फोन पर जवाब न मिलने की वजह से उसने मैसेज भेजा था। मैसेज पढ़ने से पहले उसने मैसेज डिटेल्स में उसकी आमद का टाइम देखा, नौ बजे, जबकि तब बारह बजने को थे। उसने मैसेज पढ़ा, स्क्रीन पर दर्ज था, मैंने सात बजे से लेकर नौ बजे तक दो घंटे तुम्हारा इंतजार किया, तुम नहीं आए, कई बार कॉल लगाई तो जवाब न दिया, इसलिए ये एसएमएस अरसाल है। तुम्हारा न आना इस बात का सबूत है कि तुम इनायत दफेदार हो ही नहीं, तुम्हारे पास दफेदार का मोबाइल है जो उसके खत्म हुए बिना तुम्हारे हाथ नहीं लग सकता। दफेदार मेरा शैदाई था, मुझ पर फिदा था, इसलिए अपनी हर बात मेरे से करता था, इसीलिए मुझे मालूम है कि उसका कौन खास दुश्मन था, यानी कि कौन तुम हो। दफेदार अपने खास दुश्मन की लाश न गिरा सका, खास दुश्मन ने उसकी लाश गिराई और आगे दफेदार के मोबाइल के जरिए पाखंड फैलाने लगा कि दफेदार जिंदा था। तुम अपने किसी खास मकसद की खातिर कब के खत्म हो चुके दफेदार को जिंदा बताना चाहते हो और तुम्हारे इस मकसद से अब मैं वाकिफ हूँ। मैं कल सुबह नौ बजे माहिम के होटल पामोव के रूम नंबर 404 में तुम्हारा इंतजार करूंगी। याद रखना, उस मुलाकात में हम दोनों का फायदा होगा। तुम्हें अपना कोई फायदा न दिखाई दे तो आइंदा बेशक न मिलना, लेकिन अगर आज शाम की तरह कल भी तुम न आए तो मैं चौतरफा फैला दूंगी कि दफेदार मर चुका है, तुम उसके कातिल हो और तुम कौन हो।
जीनत जैदी। साली जोंक। विमल होठों में। फिर उसने फोन बंद कर दिया। बुदबुदाया। चैप्टर दो। सातवां दिन, शुक्रवार, पंद्रह जनवरी। अगले रोज सुबह सवेरे राजेश लोखंडे की लाश माहिम काजवे के करीब माहिम क्रीक में तैरती पाई गई। जल्दी ही उसकी शिनाख्त हो गई, जिसके अनुसार वो जम्बूवाड़ी धोबीतलाब का निवासी था और Dolas finance and investment corporation, Akashganga, Turner road, Bandra का मुलाजिम था। अभी परसों उसके छोटे भाई मंगेश लोखंडे का ऐसे ही रहस्यपूर्ण ढंग से माटुंगा में कत्ल होकर हटा था। पुलिस के लिए हैरानी की बात थी कि 36 घंटों में सगे भाइयों का शहर के दो विभिन्न भागों में गोली मारकर कत्ल हो गया था और कत्ल की कोई वजह सामने नहीं थी, कातिल का कोई सुराग उपलब्ध नहीं था। दोनों के एम्प्लॉयर प्रकाश दादा डोलस ने अपने दो कर्मठ और पुराने कर्मचारियों की हत्या पर अफसोस जाहिर किया था, लेकिन उस सिलसिले से संपूर्ण अनभिज्ञता जाहिर की थी। साढ़े आठ बजे इब्राहिम बटला माहिम और आगे होटल पामग्रोव पहुंचा। लॉबी में दाखिल होकर वो लिफ्टों की ओर बढ़ा तो एक सिक्योरिटी गार्ड ने उसे टोका, किधर जाने का साहब? वो बोला, ऊपर। बटला भुनभुनाया। रेजिडेंट है? रेजिडेंट का फ्रेंड हूँ, मेहमान हूँ। रिसेप्शन पर जाइए। काहे को? रिसेप्शन पर जाइए। मेरे को मालूम मेरे को किधर जाने का, मेरे को रूम नंबर। रिसेप्शन पर जाइए। निगाहों से भाले बरहियां बरसाते बटला ने उसे घूरा। गार्ड पर उसके घूरने का कोई असर हुआ हो ऐसा न लगा। गार्ड से परे हटकर उसने जीनत के मोबाइल पर कॉल लगाई। अरे ये लोग मेरे को ऊपर नहीं आने दे रहे। वो झल्लाया, साले जानते नहीं किससे पंगा ले रहे हैं। कहाँ हो? सुनती नहीं है साली। अरे जब मैं कह रहा हूँ ये लोग मेरे को ऊपर नहीं आने दे रहे तो कहाँ होऊंगा? लॉबी में? अभी आई बात मगज में।
रिसेप्शन पर जाके बोलो, मैं भी बोलती हूँ। पाँव पटकता वो रिसेप्शन पर पहुँचा। जीनत जैदी। वो एक रिसेप्शन क्लर्क से बोला, रूम नंबर 404 जाकर मिलने का। Just a moment, sir. Clerk सादर बोला। उसने एक टेलीफोन की तरफ हाथ बढ़ाया तो वो पहले ही बज उठा। उसने फोन सुना, उसे क्रेडल पर वापस रखा और बोला, यू कैन गो, सर. बटला वापस लिफ्टों की ओर बढ़ा। शायद रिसेप्शन से गार्ड को इशारा मिल गया था क्योंकि इस बार वो बड़े दर्शनी अंदाज से बटला का रास्ता छोड़कर परे खड़ा हो गया। गए। बटला लिफ्ट में सवार होकर चौथी मंजिल पर पहुंचा। उसने 404 फीट के दरवाजे पर दस्तक दी। तत्काल चौखट पर जीनत प्रकट हुई। खुशामदीद। उसके लिए तत्काल रास्ता छोड़ती और मुस्कराती वो बोली, जल्दी आ। कोई ज्यादा जल्दी नहीं। भीतर दाखिल होता बटला भुनभुनाया। जीनत ने उसके पीछे दरवाजा बंद किया। 404 फीट एक सुइट था। बटला ड्राइंग रूम जैसे फ्रंट रूम में रुकने की जगह पीछे बेडरूम की तरफ बढ़ा। जीनत ने उसका अनुसरण किया। वो नौ बजे आएगा। वो बोली। अगर आएगा। बटला आदतन भुनभुनाया। मैंने जैसी धमकी जारी की है, उसकी रूह में जरूर आएगा। अगर धमकियों से डरने वाला होगा, जो होगा सामने आ जाएगा। आधे घंटे की तो बात है। ठीक। नीचे लॉबी में मेरे सीधे ऊपर आने में पंगा क्यों पड़ा? पहले तो ऐसा नहीं होता था। कल रात पुलिस इधर आई, बोले तो रात डेढ़ बजे, और आकर एक दहशतगर्द को पकड़ा। पाकिस्तानी था जो बिना पासपोर्ट वीसा खुफिया तरीके से चार रोज से इधर छुपा था। पुलिस ने गुमनाम टिप पर काम करके उसे थामा। उस वजह से होटल वालों का भी बैंड बजा दिया, बंद करा देने की धमकी दी। मालिक दादर में रहता था, दौड़ा आया, तब पुलिस को मालूम पड़ा कि कांग्रेस का नेता था। नतीजतन स्टाफ को चौकसी बरतने की हिदायत जारी करके पुलिस वाले चले गए। एक हिदायत ये भी है कि यहाँ ठहरे मेहमानों से मिलने आने वाले हर भीड़ू को स्क्रीन किया जाए, उसकी मेहमान को खबर की जाए और मेहमान की ओके मिलने पर ही उसे मेहमान के रूम में जाने दिया जाए।
ओ, चंद रोज का तमाशा है, बाद में फिर पहले जैसी भेड़ चाल हो जाएगी। ठीक। फिर बटला ने आंख भर कर उसे देखा। वो एक गाउन सा पहने थी जिसकी डोरी उसकी पतली कमर के गिर्द यूं बंधी हुई थी, कमर और पतली लग रही थी। गाउन के गिरहबान की भी इतनी गहरी थी कि उसके उन्नत वक्ष का एक तिहाई उभार बाहर झांक रहा था। वो जरा सा हिलती डुलती थी, झुकती थी तो वो दो तिहाई बाहर झांकने लगता था। उसकी आंखों में लालसा की चमक आई। इधर आ। वो तनिक भय कंठ से बोला। किधर? जीनत इठलाई किधर आऊं? साली, तुझे नहीं पता? अमानत में खयानत का इरादा है? किसकी अमानत? बोल, किसकी अमानत? तू नाम बोल, फिर मैं बोलता हूँ मेरा इधर कोई काम नहीं। जुमला कसने में उस्ताद हो, बहुत पहुंचे हुए हो। अभी कहाँ? अभी पहुंचने का ना। इधर आ। तुम भूल रहे हो कि कोई आने वाला है। ये बात भी इधर मेरे पास आके मेरे को समझा। इठलाती हुई वो उसके करीब आई। बटला ने एक हाथ उसकी कमर में डालकर उसे अपने साथ लगाया और दूसरा उसके वक्ष की घाटियों में सरका दिया। जीनत छिटक कर उससे अलग हुई। क्या करते हो? फिर बोलिए कोई टाइम है। क्या हुआ है टाइम को? अरे कोई आने वाला है, समझते क्यों नहीं? उसने सहमति में सिर हिलाया और अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली। जो टाइम बाकी है जीनत बोली उसमें कोई नाश्ता पानी करने की सोचो। वही तो सोचा था, वही तो करने लगा था। भांजी मार दी। तौबा। अरे मैं पूछ रही हूँ कोई चाय वाय पी, कोई ब्रेकफास्ट किया? साला मुंह नहीं धोया, उठते ही चला आया। ओ बोले तो मैं भी अभी रिसेप्शन से तुम्हारी बाबत फोन कॉल आने पर उठी हूँ। फिर भी साली शीशे की तरह चमक रही है। वो हंसी, एक मादक हंसी।
दफेदार ऐसे ही नहीं सौदाई था तेरा। सौदाई से सौदा क्यों फिट कराया? पास रखते। अभी सुधारूँगा न अपना मिस्टेक। अभी बोल, टॉयलेट किधर किधर है? इस बेडरूम के बाजू में ही है, लेकिन रास्ता बाहरले कमरे से है। आता है। बटला बेडरूम से बाहर निकल गया। कितनी ही देर वो बाथरूम में बंद रहा। उस दौरान जीनत ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी बाल संवारती रही, बटला बेडरूम में वापस लौटा। अब कोई छोटा मोटा ब्रेकफास्ट आर्डर कर। वो बोला, अब टाइम होगा। वो सशंक भाव से बोली, क्या हुआ है टेम को? वो, सच पूछे तो मेरे को यकीन ही नहीं है कि वो आएगा। ऐसा था तो यहाँ क्यों आए? इधर आ, बताता हूँ। रहने दो, मैं ऐसे ही समझ गई हूँ, मैं ब्रेकफास्ट का आर्डर करती हूँ। उसने रूम सर्विस पर फोन लगाया। वे प्रतीक्षा करने लगे। उस दौरान बटला बड़ी शराफत से पलंग पर अधलेटा सा पड़ा टीवी ऑन करके उसकी चैनलें बदलता रहा। ठीक नौ बजे फोन की घंटी बजी। बटला सीधा हुआ, उसने रिमोट से टीवी ऑफ किया। जीनत ने रिसीवर उठाकर कान से लगाया। Calling from reception, madam, there is another guest for you here. मेरे को उसकी आमद की खबर, उसको दस मिनट वेट करने को बोल। बटला माउथपीस पर हाथ रखता फुसफुसाया। जीनत की भवें उठीं। बोल। बोला न। मैडम, लाइन पर है न? हाँ, गेस्ट को दस मिनट उधर लॉबी में रोको और फिर आने दो। Okay, madam. लाइन कट गई। जीनत ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रखा और प्रश्नसूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। अभी दो काम कर। बटला बोला। क्या? एक तो ब्रेकफास्ट का पता कर, उनको बोल, अभी नहीं भेजा तो पंद्रह मिनट बाद भेजें। पंद्रह मिनट में क्या? कुछ तो न कर। टेम का तोड़ा है, जो बोला वो कर। उसने रूम सर्विस पर कॉल लगाई और वो निर्देश दोहराया। और फिर बोली दूसरा काम, जाके ब्रश करके आ, मुँह बास मार रहा है। जीनत के चेहरे का रंग बदला।
भाव मत खा। बटला समझाने के लहजे से बोला, तेरी खातिर ही बोला, मेरा नहीं तो आने वाले का लिहाज कर, सालम नहीं धुली तो मुँह तो धो, जा। भुनभुनाती हुई वो बाहर को बढ़ी। बटला भी उसके पीछे पीछे बाहर निकल आया। उसने जीनत को बाथरूम का दरवाज़ा खोलकर उसके पीछे बंद होते देखा। वो प्रवेश द्वार पर पहुँचा और उसने भीतर से लगने वाला उसका लॉक खोल दिया। उसने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली। नौ आठ। वो बेडरूम में लौटा। उसने उसके दरवाजे की ओट ले ली और गन निकालकर हाथ में ले ली। दरवाजे की ओट से बाहर झांकता वो प्रतीक्षा करने लगा। जीनत से बाथरूम में शीशे के सामने खड़े होकर अपना मुआयना किया। उसके चेहरे पर संतोष के भाव आए। बटला ने गलत नहीं कहा था कि वो सो के उठी होने के बावजूद शीशे की तरह चमक रही थी, लेकिन जो कहा था, ये कह के हाथ के हाथ ही उस पर खाक डाल दी थी कि मुँह बास मार रहा था। ऐसे कहना चाहिए था। उसने अपनी हथेली मुँह के आगे करके उस पर तीन चार बार सांस ली और फिर हथेली को सूंघा। वैसी कोई बात उसे न लगी। लेकिन होती भी तो ऐसा कहना चाहिए था। आखिर तहजीब का भी कोई तकाजा था। बटला की सुबह सवेरे की आमद उसे सस्पेंस में डाल रही थी। जब से उसने वहाँ कदम रखा था नाहक उसे फिजा भारी लगने लगी थी। पता नहीं किस फिराक में था। किसी भी फिराक में हो, अपने किसी बखेड़े में उसे न लपेटे, उसके साथ कोई पंगा न करे। किया तो वो क्या कर लेगी? कुछ तो कर ही लूँगी, वो दृढ़ता से होठों में बुदबुदाई आखिर दफेदार की सोबत की है। इतना अरसा। बाथरूम के एक क्लोजेट में से उसने 22 कैलिबर की एक खिलौना सी गन बरामद की। उसने सुनिश्चित किया कि उसकी मैगजीन गोलियों से भरी हुई थी और फिर उसे अपने गाउन की दाईं पॉकेट में रख लिया। वो फिर सिंह के सामने पहुँची। उसने अपना टूथब्रश काबू में किया और टूथपेस्ट की ट्यूब उठाकर उस पर पेस्ट लगाने लगी। काल बैल बजी। बटला अपने स्थान से न हिला। दरवाजे पर दस्तक पड़ी। उसने उसको भी नजरअंदाज किया।
दरवाज़ा खुला, एक सूटबूटधारी व्यक्ति ने भीतर कदम रखा, उसकी निगाह पैन होती उसके सामने घूमी। बटला ने देखा कि जैसी कि उसे अपेक्षा थी वो सोहल नहीं था। वो एक भारी चेहरे वाला आदमी था जो मूछ और फुल दाढ़ी रखे था। उसकी नाक पकौड़े जैसी थी और गाल भी वैसे ही फूले हुए थे, भवें भारी थी और सिर पर इतने घने बाल थे कि अपनी जड़ों पर सीधे खड़े जान पड़ते थे। आँखों पर वो बड़ा फैशनेबल चश्मा लगाए था, सूट के साथ वो टाई नहीं लगाए था इसलिए गला खुला था और उसमें पड़ी क्रास वाली जंजीर दिखाई दे रही थी। उसकी बाईं कलाई पर रोलेक्स की घड़ी थी और तर्जनी उंगली पर वो असाधारण आकार के पुखराज से जड़ी अंगूठी पहने था। दाएँ हाथ की कलाई पर वो मोटी जंजीर वाला सोने का आइडेंटिटी ब्रेसलेट पहने था। कौन था? उसने उलझनपूर्ण भाव से सोचा, सोहल नहीं था तो कौन था? एक ही संभावना थी। वो ओट से बाहर निकला। उसने बाहरी कमरे में कदम रखा। खुशामदीद, वो बोला, पीछे दरवाज़ा बंद कर दो और जरा पास आ जाओ। आगंतुक के विमल के चेहरे पर उलझन के भाव आए। भीड़ू बटला ने उसे गन दिखाई मैं बोला कुछ। विमल ने सहमति में सिर हिलाया, पांव की ठोकर से उसने पीछे दरवाज़ा बंद किया और संतुलित कदम रखता आगे बढ़ा। बस। बटला तीखे स्वर में बोला, काफी है। विमल ठिठका। घूमो। बटला बोला, पीठ मेरी तरफ। विमल ने आदेश का पालन किया। दोनों हाथ सिर से ऊपर। विमल ने हाथ उठा दिए। गन ताने सावधानी से चलता बटला उसके पीछे पहुँचा। उसने उसकी खोपड़ी पर गन की नाल की दस्तक देकर उसे चेतावनी दी, फिर गन को बाएँ हाथ में ट्रांसफर करके दाएँ हाथ से उसके सारे बदन का थपथपा कर तसल्ली की कि वो हथियारबंद नहीं था। वो उसके पीछे से परे हट गया। हाथ नीचे। फिर बोला, मुंह मेरी तरफ। विमल वापस घूमा। उसने एक सरसरी निगाह बटला पर डाली। कौन हो भाई? फिर बोला, मैं यहाँ किसी और से मिलने आया था। किससे? जीनत जैदी से। ये उसी का रूम है ना? या मैं गलत जगह पर आ गया हूँ? ठीक जगह पर आए हो। तुम कौन हो? खाकसार को इब्राहिम बटला बोलते हैं।
ओ ओ, मुझे हाथ में थमी गन से ही समझ जाना चाहिए था। अब बोलो, तुम कौन हो? मैं वो शख्स हूँ जिसके वजूद का तुम्हें संस्पेस है। आने वाले दिनों में हो सकता है, हम हम प्याला, हम निवाला, हम अनवाज, हम कदम हो। मैं और और कौन? कालिया एंथोनी? ओ तो तुम हो वो सूरमा, वो बड़े खलीफा जिसके आजकल इधर इतने चर्चे हैं। गॉड इज़ काइंड. दफेदार टपक गया। विमल खामोश रहा। झूठ बोलने का अब कोई फ़ायदा नहीं, तुम्हारी हामी के बिना भी मुझे मालूम है, गारंटी है कि वो अब इस दुनिया में नहीं है। तो पूछते क्यों हो? तस्दीक के वास्ते अब हाँ या न जो बोलना है, बोलो। हाँ, बदकिस्मती से हाँ। तुमने टपकाया? उसने खुद अपनी मौत बुलाई लेकिन जरिया मैं बना। विंस्टन पॉइंट पर। उसके और उसके आदमियों के समेत? सब फूंक दिया? हाँ। वजह? एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती। इधर का ड्रग लाड मेरे को और खाली मेरे को बनने का दफेदार की मेरी दुनिया में कोई गुंजाइश नहीं थी। हूँ, मेरे बारे में क्या कहते हो? तुम्हारे चर्चे मैंने सुने हैं। ये भी सुना है कि तुम्हारे में और दफेदार में चोली दामन का साथ था, आगे तुम्हारे पर मुनहसर है। क्या? साथ बनाए रखने के लिए जहाँ चोली गई, वहीं दामन पहुंचेगा या भूल जाओगे कि चोली दामन का ऐसा कोई साथ कभी था। बोले तो मेरे को भी टपका दोगे? क्या प्रॉब्लम है? बड़ा बोल बोल रहे हो। अपना अपना ख्याल है, मियाँ। मेरे हाथ में गन है, तुम उसकी जद में हो। कैसे बचोगे? वो वो बचाएगा, वो क्या कहते हैं, तुम्हारी ज़ुबान में? हाँ। जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे? अल्लाह ने आकर फूंक मारी तुम्हारे कान में कि वो तुम्हें रखेगा, तुम्हें कोई नहीं चखेगा। है तो ऐसी पर मेरे को मालूम कि यकीन आने में तेरे को प्रॉब्लम। बटला सपकाया। मेरे साथ मेरा पालनहार है, तेरे साथ तेरी गन है, देखते हैं कौन जीतता है। बटला के चेहर पर असमंजस के भाव आए। तू हथियारबंद है, मैं डिफेंसलेस तेरे सामने खड़ा हूँ, देखते हैं कौन जीतता है। बटला के चेहरे पर हैरानी के भाव आए।
सूरा सो सहराइए, अंग न पहरे लो, जूझे सब बंद खोली के छाड़े तन का मुँह। तू तू सोहल है। अच्छा। ये ज़ुबान सोहल की है। ज़ुबान पहचानता है, शक्ल नहीं पहचानता। मेकअप है। विमल हंसा। बटला के होंठ भिंचे, गन सामने ताने वो दृढ़ता से विमल के करीब पहुँचा, खाली हाथ बढ़ाकर उसने उसके सिर के बाल खींचे, फिर बेरहमी से दाढ़ी खींची। कोई नतीजा सामने न आया। दाढ़ी खींचने की एवज में विमल दांत किटकिटाता सा बोला, मैं तेरे प्राण खींच लूँगा, इब्राहिम बटला। बटला घबराकर दो कदम पीछे हट गया। बड़ी शिद्दत से उसने खुद को कुछ क्षण बोझिल सन्नाटा छाया रहा। काबू में किया, दफेदार ने फिर बटला बोला, होटल सीव्यू को खाक में मिलाकर सोहल पर उसके सारे वजूद पर बड़ा वार किया था। सारे अंडरवर्ल्ड में चर्चा है कि सोहल ने उसी वार कर बदला दफेदार और उसके खास साथियों की मौजूदगी में विंस्टन पॉइंट पर हमला करके लिया था। इस लिहाज से तू सोहल है, तू सोहल के अलावा कोई हो ही नहीं सकता। दिल को बहलाने को गालिब ख्याल अच्छा है। ये ख्याल नहीं, हकीकत है, अब तू इधर से ज़िंदा वापस नहीं जा सकता। वांदा नहीं मेरे को, मियाँ, मौत तो ज़िंदगी का आखिरी अंजाम है, मौत से डरना अहमकों का काम है। तू कुत्ते की मौत मरेगा। तेरे जैसे बहुत भीड़ू बोले मेरे को ऐसा, तमाम के तमाम दूसरी दुनिया में है। मियाँ, बहादुर कभी कुत्ते की मौत नहीं मरता, बहादुर बहादुर की मौत मरता है, और जो बहादुर की मौत मरता है, वो कभी नहीं मरता। क्या? बटला ने बेचैनी से पहलू बदला। अब बोल जिससे मैं मिलने आया, जिसने मेरे को इधर बुलाया, वो कहाँ है? बाथरूम में। बटला बदले स्वर में बोला, वो एक क्षण ठिठका, फिर उसने जोड़ा मरी पड़ी है। क्या? सुनाई में लोचा? मैं बोला मरी पड़ी है। क्या हुआ? कैसे पर गई? जहर से मरी। जहर। खतरनाक, जानलेवा जहर। दूसरी सांस नहीं लेने देता, टूथपेस्ट की ट्यूब में था, दांतों को ब्रश करने गई, आगे सोच क्या हुआ होगा। टूथपेस्ट की ट्यूब में जहर का क्या काम?
आम तौर पर कोई काम नहीं। खास तौर पर। खास तौर पर खास काम। खल्लास करने का। अभी आई बात मगज में। हूँ, क्या किया? इंजेक्शन की सीरीज में जहर भरकर आगे टूथपेस्ट की ट्यूब में पहुंचाया। यानी इरादतन उसका कत्ल किया। बरोबर, और अब इरादतन तेरा कत्ल करूंगा। तो ये इरादे हैं, इसलिए तू यहाँ मौजूद है। हाँ, अगर तू सोहल है तो बात ही क्या है। तो मैं समझूंगा जो काम कोई न कर सका वो आखिर मैंने किया। दफेदार की जगह मेरे को फिरंगी आकाओं की वाहवाही हासिल होगी। अगर तू सोहल नहीं है, सच में कालिया एंथोनी करके कोई भीड़ है जिसने कि दफेदार को टपकाया, तो मैं समझूंगा मैंने दफेदार की मौत का बदला लिया। टॉप ड्रग लॉर्ड का दर्जा हासिल करने के आइंदा रास्ते में आने वाला कंपटीशन फिनिश किया। मरने के लिए तैयार हो जा। मरने के लिए मैं हमेशा तैयार रहता हूँ। बढ़िया। जब निशाना मैं था तो लड़की को क्यों मार डाला? तरकीब लड़ाई न, जुगत की न। मैं समझा नहीं। जीनत के किरदार से इधर हर कोई वाकिफ है। पाई है। हाँ, पन चुनिंदा क्लाइंट्स के लिए काम करने वाली, चुनिंदा क्लाइंट्स जैसे कि इनायत दफेदार, जैसे कि मैं, जैसे कि तू। हाँ। दफेदार ने इधर आना बंद कर दिया तो उसने तेरे को भाव दिया। आज तेरे साथ उसकी पता नहीं क्या झिकी झिकी हुई या तूने पता नहीं उसके साथ क्या पंगा किया कि गुस्से में बेकाबू होकर उसने तेरे को गोली मार दी। तेरे ढेर होते ही उसका गुस्सा काफूर हो गया। फिर अपने अंजाम से खौफजदा होकर उसने जहर खाकर खुदकुशी कर ली। अब उसने अपना गन हाथ ऊंचा किया। वाहे गुरु विमल मन ही मन बोला, सच्चे पातशाह मारे राखे ऐको आप मानुक को कुछ नहीं हाथ। तभी काल बैल बजी, जिसकी विमल पर कोई प्रतिक्रिया दिखाई न दी। बटला ने वो बात नोट की होती तो तो जरूर हैरान हुआ होता। रूम सर्विस। वो बोला, वेटर ब्रेकफास्ट के साथ आने वाला था, वही आया है, जाके रिसीव कर, मैं तेरे को कवर करके रखेगा, कोई पंगा किया तो गोली। मैं पीठ पर गोली खाने वालों में से नहीं हूँ। बढ़िया, जा।
विमल ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। चौखट पर हाथ में कपड़े से ढकी बड़ी सी ट्रे लिए वेटर बना विक्टर खड़ा था। ब्रेकफास्ट फॉर टू, सर। वो अदब से तनिक उच्च स्वर में बोला, omelette, chicken sandwich, coffee and Victor की एक आँख तनिक झपकी, surprise item on house, sir. Centre table पर रखो। विमल बोला। उसके आगे बढ़ने से पहले दोनों की निगाह मिली। विमल ने आँखों आँखों में विक्टर को आश्वासन दिया कि स्थिति काबू में थी और आगे भी वो उसको काबू में रख सकता था। विक्टर ने ट्रे ले जाकर आदेशानुसार सेंटर टेबल पर रखी। फिर उसने बगल में दबा बिल फोल्डर निकाला। बाद में बटला जल्दी से बोला, जब खाली ट्रे लेने आओ, मैडम अभी बाथरूम में है। Yes sir. विक्टर वहाँ से रुखसत हो गया। लास्ट सपर। पीछे विमल बोला। क्या बोला? बटला बोला। लाइक जीसस क्राइस्ट। बोले तो हर मरने वाले को उसकी आखिरी ख्वाहिश के तौर पर एक आखिरी भोजन की इजाजत होती है। मैं चिकन सैंडविच खा के मरना चाहता हूँ, कोई एतराज? बटला हंसा। माथा फिरेला है। फिर बोला, पण बोले तो वांदा नहीं, खा। Thank you. Vimal centre table पर झुका। उसने ट्रे पर का कपड़ा अपनी तरफ से ऊँचा किया और नीचे हाथ डाला। जरा सा टटोलने पर उसका हाथ के दस्ते पर जाकर पड़ा। उसने हाथ बाहर खींचा और फायर किया। बटला के हाथ से उसकी गन निकल गई। वो भौचक्का सा अपने खाली हाथ को देखने लगा। क्या? विमल अब साइलेंस लगी गन उसकी तरफ तानता विषभरे स्वर में बोला। वो वो वेटर। क्या वेटर क्या नॉन वेटर, वीर मेरे, तकदीर खराब होनी चाहिए जो कि तेरे जैसे टॉप के हरामियों की आखिरकार होती ही है। तू तू क्या करेगा? मैंने क्या करना है? जो करेगा तेरा बुरा वक्त करेगा। मैंने कहा था जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। अल्लाह ने तुझको नहीं रखा, अब तुझे मैं चखूँगा। तू तू मुझे मारेगा और तेरी आरती उतारूँगा। मेरी तेरे से कोई अदावत नहीं। कैसे नहीं? बराबर है, मेरे को जान से मार देने का मंसूबा जताकर क्या दोस्ती का ऐलान किया था? वो सब एक एक गलतफहमी के तहत हुआ।
अब जो होगा किसी गलतफहमी के तहत नहीं होगा, जो होगा सोचा विचारा होगा। ककिया, तेरी स्क्रिप्ट मेरे को पसंद आई, मैं उसी पर अमल करूंगा। बबोले तो? दफेदार ने इधर आना बंद कर दिया तो जीनत ने तेरे को भाव दिया। आज तेरे साथ उसकी पता नहीं क्या झिकी झिकी है या तूने पता नहीं उसके साथ क्या पंगा किया कि गुस्से में बेकाबू होकर उसने तेरे को गोली मार दी। तेरे ढेर होते ही उसका गुस्सा काफूर हो गया। फिर अपने अंजाम से खौफजदा होकर उसने जहर खाकर खुदकुशी कर ली। यही बोला था ना। कोई बात भूल तो नहीं गया मैं। बटला के मुंह से बोल न फूटा। उसकी ओर हाथ में थामे विमल वहां पहुंचा जहां बटला के हाथ से निकली गन गिरी पड़ी थी। बटला पर से निगाह हटाए बिना उसने उस गन को उठाया और वापस बटला के सामने लौटा। नाओ। वो गन वाला हाथ सीधा करता बोला, बाप। बटला गिड़गिड़ाने लगा, गोली मत चलाना, मैं तेरी बकरी, मैं तेरी गाय। मेरे उस्ताद ने मुझे सिखाया है कि कभी दुश्मन का लिहाज न करो, कभी दुश्मन को सफाई देने का मौका न दो, कभी दुश्मन की गिड़गिड़ाहट पर कान न दो, क्योंकि गिड़गिड़ाता वो है जो कमजोर होता है, जिसके मन में छल होता है, जो समझता है, वो बातों से जीत सकता है। पण बाप, दुश्मन किधर है? इधर सामने बैठा है, जो अभी मेरे पर गन ताने था, मेरे को शूट बस करने ही वाला था, वो दोस्त कैसे हो सकता है? मेरा यकीन कर, सब एक गलतफहमी के तहत हुआ, तू भाव खाना बंद कर, सब अभी का अभी ठीक हो जाएगा। बोले तो दोनों एन एक टाइप के भीड़ू है, इसलिए हमारा साथ निभना है दुश्वार सा, तू भी तलवार सा, मैं भी तलवार सा। पन बाप, कोट की दाई जेब में क्या है? क्या कोई भारी चीज है, जेब भार से नीचे को लटकी जान पड़ती है। वो वो क्या है कि हाथ ऊपर। बटला ने बड़े अनिच्छापूर्ण भाव से दोनों हाथ सिर से ऊपर उठाए। विमल ने करीब जाकर दाई जेब में हाथ डाला, हाथ वापस खींचा तो पाया कि उसमें छोटी सी गन थी, बाईस कैलिबर की। नाना हथियार। गुड, वो बोला। क्या? बटला बोला।
विमल ने उसकी तरफ तवज्जो न दी। उसने अपने कोट का कॉलर उठाया और उसके पीछे छुपे मिनिएचर ट्रांसमीटर के पास मुंह ले जाकर बोला, आजा। बटला असमंजसपूर्ण भाव से उसकी ओर देखने लगा। दरवाजा खुला और तब भी वेटर की वर्दी पहने विक्टर ने भीतर कदम रखा। उसने अपने पीछे दरवाजा बंद किया, विमल के करीब पहुंचा। बाथरूम में जा। विमल बोला, ये कहता है लड़की वहां मरी पड़ी है, तस्दीक कर। सहमति में सिर हिलाता विक्टर बाथरूम की तरफ बढ़ा। ये ये बटला कैसे निकला है? क्या है ये? तेरे साथ है, तेरा भीड़ू है, तेरा क्या ख्याल है? विमल मुस्कराया। इसी वास्ते ब्रेकफास्ट की ट्रे में गन। कितना शाना है। सब तैयारी करके इधर पहुंचा। इस बात का भी इंतजाम कि इधर की हर बात बाहर सुनी जा सके। इसी वास्ते ऐन मौके पर वेटर ब्रेकफास्ट की ट्रे के साथ इधर पहुंचा। तैयारी की बात करता है तो तभी विक्टर वापस लौटा। विमल ने ठिठक कर उसकी तरफ देखा तो उसने सहमति में सिर हिलाया। जहर से? विमल ने पूछा। ऐसी जान पड़ता है, विक्टर बोला। फिर उसने बटला की तरफ देखा, इसने किया। हाँ, खुद ऐसा बोला। Jesus, he should get arrested. तिगड़मी भीड़ है, जुगाड़ू भाई है, छूट जाएगा। ये तो जुल्म होगा। नहीं होगा, इसको मालूम, तेरे को अभी मालूम पड़ेगा। ओ, मैं तेरे को बोल रहा था। विमल वापस बटला की तरफ घूमा। तैयारी की बात करता है तो एक बात और भी सुन, लड़की ने जीनत ने जो धमकी मेरे लिए जारी की थी, मेरा उससे कोई सरोकार नहीं था। वो गले में ढोल लटका कर चिल्लाती फिरती कि दफेदार मर चुका था और मैं उसका कातिल था, तो भी मेरा कोई लेना देना नहीं था। फिर भी इधर आया। बटला के मुंह से निकला, क्योंकि मेरे को गारंटी थी कि तू इधर होगा। मैं लड़की की धमकी से डर कर इधर नहीं आया, तेरे रूबरू होने के वास्ते इधर आया, जानने समझने आया कि तू क्या बला था, तेरी क्या औकात थी, तू दोस्त भला था या दुश्मन। जो तेरा मंसूबा था, तू मेरी पसंद का भीड़ू न निकलता तो वही मेरा इरादा था। तू समझता था तू इधर मेरी लाश गिरा सकता था, मैं जानता था मैं इधर बड़ी सहूलियत से तेरे को खत्म कर सकता था। अभी बोल, तू ठीक समझता था या मैं ठीक जानता था?
बटला के मुंह से बोल न फूटा। विमल ने साइलेंसर वाली गन विक्टर को थमा दी और बड़े सहज भाव से बटला के कोट की जेब से बरामद हुई 22 कैलिबर की गन उसकी तरफ तानी। बटला ने अपने सूखे होंठों पर जुबान फेरी और बेचैनी से पहलू बदला। तूने धारावी के एक बेवड़े के अड्डे पर एक भीड़ को पॉइंट ब्लैक शूट किया, विमल बोला, और बावजूद एक चश्मदीद गवाह के वजूद में होने के तेरा कुछ न बिगड़ा क्योंकि तूने अपने चमचे गोटिया राजे के जरिए गोवा एक्सप्रेस पर गवाह का भी कत्ल करा दिया। अभी अपनी जुबानी कबूल किया कि जीनत को जहर देकर तूने मारा। और भी न जाने कितने लोग तेरी वजह से जान से गए होंगे, लेकिन तुझे सजाए मौत के लिए उतना ही जरूरत से ज्यादा है जो मैंने बयान किया। अभी तेरा जज और जल्लाद मैं, मुजरिम इब्राहिम बटला उर्फ शैतान की ओरिजिनल औलाद, इंसाफ के नाम पर मैं तुझे मौत की सजा देता हूँ और तेरा खून अपने सिर लेता हूँ। नन्ही गन से दो गोलियां चली। एक बटला के दिल में घुस गई और दूसरी उसकी भवों के ऐन बीच यूं दाखिल हुई जैसे माथे पर बिंदी लगी हो। वो धड़ाम से सेंटर टेबल के करीब धराशायी हुआ। देख, विमल बोला। विक्टर ने आगे बढ़कर उसका मुआयना किया। फिनिश। फिर बोला, ये गन इसकी है। विमल उसे बटला के हाथ से निकलकर गिरी गन दिखाता बोला, इस पर इसकी उंगलियों के निशान हैं। मैंने इसको खाली नाल से पकड़ा था जिसे कि मैंने पोंछ दिया है। इसे इसके फैले हुए दाएं हाथ के करीब डाल, मैं नन्ही गन को सेट करता हूँ। विक्टर ने जेब से बाल पैर निकाला और उसको बटला की गन की नाल में डालकर गन विमल के हाथ से ले ली। कातिल गन के साथ विमल बाथरूम में पहुंचा जहां जीनत का मृत शरीर औंधे मुंह बाथरूम के टाइलों वाले फर्श पर पड़ा था। उसने रूमाल निकालकर गन पर से अपने फिंगरप्रिंट्स पोंछे।